हाँ जी, <clears throat> गुड मॉर्निंग। चलो जी, तो कैपिटल बजटिंग में एक पार्ट नंबर वन जो था बेसिक्स, पार्ट नंबर टू जो कि हमने किया था रिप्लेसमेंट डिसीजन। और जब मैंने पार्ट नंबर टू करवाया था तो मैंने कहा हाँ ये लास्ट पार्ट है, इसके बाद और क्या कोई कैपिटल बजटिंग का पार्ट नहीं आएगा। लेकिन पार्ट नंबर जब टू करवाया था तो मैंने कहा था भले ही ये पार्ट नंबर टू छोड़ देना, रिप्लेसमेंट डिसीजन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हम्म, हमारा जो हम पढ़ने जा रहे हैं आज वाला part risk and uncertainty in capital budgeting, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो risk and uncertainty in capital budgeting में टोटल मिलाकर अगर देखा जाए तो हम लोगों को एक पढ़ना है प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच। प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच बता दूंगा कैसे करना है। एक पढ़ना है रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट, जिसको आप आर ए डी आर बोलते हैं। सबकी सब इंपॉर्टेंट है आज की क्लास, आज की क्लास सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। और एक पढ़ना है सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच, और इसी के साथ और एक चीज है जिसका नाम है डिसीजन ट्री। हालांकि डिसीजन ट्री मैंने पॉइंट नंबर थ्री में नहीं लिखवाया हूं, उसको हम कहीं और कर लेंगे, इसके बाद कर लेंगे, लेकिन ये तीन चीजें इंपॉर्टेंट है। सर ये बताओ कहना क्या चाहते हो? कहना ये चाहता हूं, जब हम कैपिटल बजटिंग करते हैं तो हम लिखते हैं कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, मतलब पैसा आज जाएगा, ठीक है, किसी भी बिजनेस में पैसा लगाओगे तो पैसा आज जाएगा। और फिर हम ये क-, लिखते थे पैसा आएगा, पांच साल का प्रोजेक्ट है तो पांच साल तक पैसा आएगा, और जो पैसा आएगा वो हम यहां लिखते थे। सवाल यह है कि पैसा आज जाएगा ये तो पक्का है, लेकिन ये जो पैसा ये तो फ्यूचर में आने वाला है। हाँ, और जब फ्यूचर में आने वाला है तो क्या पक्का आएगा या रिस्क है? सवाल बस इतना, रिस्क है कि नहीं है? है सर, हम जो एनपीवी निकालते हैं क्या पक्का उतना ही एनपीवी आएगा? नहीं। क्या एनपीवी ज्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है? यस, एनपीवी ज्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। मतलब एनपीवी क्या डेविएट हो सकता है? डेविएशन, यस। तो डेविएशन के लिए हमको पढ़ना पड़ेगा स्टैंडर्ड डेविएशन। याद है स्टैंडर्ड डेविएशन आपने पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में अच्छी तरह से कर रखा है।
मतलब सर हमें करना क्या, हमें करना कुछ नहीं है, हमें बस इतना मालूम है कि यार जो एनपीवी हम निकाल रहे हैं वो पक्का नहीं है, तो हम अलग-अलग सिनारियो से एनपीवी निकालने की कोशिश करते हैं। मतलब, मतलब हम कहते हैं कि हो सकता है कि इकोनॉमी आने वाले दिनों में अच्छी रहेगी, बूम रहेगी, तो हो सकता है कि एनपीवी ज्यादा आएगा। मन से लिख रहा हूं बारह हजार रुपए, मन से लिखा बारह हजार। हो सकता है कि इकोनॉमी आने वाले दिनों में, अ, बूम नहीं रहेगा, नॉर्मल रहेगा, मॉडरेट रहेगा, तो हो सकता है एनपीवी आ जाएगा चार हजार रुपए। और ऐसा भी हो सकता है कि आने वाले दिनों में, अ, जो एनपीवी है, अ, या फिर आ, इकोनॉमी जो है वो रेसेशन में हो। अगर रेसेशन में हो तो हमको लॉस भी हो सकता है, एनपीवी नेगेटिव भी हो सकता है। मतलब मैंने तीन टाइप का सिनारियो दिया है और उसकी मैं प्रोबेबिलिटी भी दे देता हूँ, पॉइंट फाइव, पॉइंट थ्री और पॉइंट टू। तो क्या इसकी मदद से कोई मुझसे बोलेगा कि यार प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? मैं कहूँगा भाई एनपीवी बारह हजार भी हो सकता है, ट्वेल्व थाउजेंड भी हो सकता है, फोर थाउजेंड भी हो सकता है और माइनस वन थाउजेंड भी हो सकता है। तो सामने वाला पूछेगा ना, नहीं ना भाई ऑन एन एवरेज बताइए क्या होगा। तो सर हम इसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देते हैं और एवरेज बता देते हैं। खूब किया है पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। तो अगर इसको मैं प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दूं तो इसका नाम क्या रहता है, इसका नाम रहता है एक्सपेक्टेड एनपीवी। और मान लो एक्सपेक्टेड एनपीवी आ गया, ये भी मन से लिख रहा हूं आठ हजार, आठ हजार सर ऑन एन एवरेज आठ हजार एनपीवी आएगा, ठीक है। पर क्या बारह हजार भी आ सकता है? यस, डेविएट हो सकता है, ज्यादा भी आ सकता है, कम भी आ सकता है। तो डेविएशन, एवरेज डेविएशन बताइए, जिसको आप क्या नाम देते हो, standard deviation. Standard deviation revision class में करवाने या समझाने का कोई सेंस नहीं है। स्टैंडर्ड डेविएशन मुझसे ज्यादा अच्छी तरह से आप जानते हैं क्योंकि आपने पोर्टफोलियो पढ़ा है। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं और पहला जो अप्रोच है प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच की मैं बात कर रहा हूं, प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच वही जो समझाया। इसमें सबसे पहले आपको एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना पड़ेगा। अगर कैश फ्लो दिया है तो एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालना। करना क्या होगा, जो एनपीवी दिया रहेगा, एनपीवी को मैं एक्स बोल रहा हूं, उसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके टोटल कर लेंगे। ठीक है सर, फॉर्मूले पे नहीं भी जाएंगे तो हमसे हो जाएगा। दूसरा क्या करना पड़ेगा, हमको स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना पड़ेगा। जिनको आता है बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं, आ, नहीं आता प्लीज वो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट देखिए, वहां पहले टॉपिक से ही आपको स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना सिखाए। ठीक है जी सर, हमारा एक्सपेक्टेड एनपीवी निकल गया, हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन निकल गया। उसके बाद आप कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकाल सकते हो। सर क्यों, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन क्या होता है समझाता हूं। मान लो दो प्रोजेक्ट है, एक्स वाई।
एनपीवी और स्टैंडर्ड डेविएशन। इसका एनपीवी है पाँच हजार, इसका एनपीवी है चार हजार। तो बताओ एनपीवी के हिसाब से कौन सा प्रोजेक्ट करना पसंद करोगे? सर एक्स, एक्स ही करोगे ना, जिसका एनपीवी ज्यादा वो प्रोजेक्ट करोगे। और स्टैंडर्ड डेविएशन इसका दो हजार और इसका तीन हजार। स्टैंडर्ड डेविएशन का मतलब क्या है सर? वैसे तो एनपीवी फाइव थाउजेंड आएगा, पर डेविएट हो सकता है, हो सकता है कि सेवन थाउजेंड हो जाए, हो सकता है कि थ्री थाउजेंड हो जाए, ठीक है। और इसमें कितना डेविएशन है? इसमें तो तीन हजार ऊपर नीचे हो सकता, थ्री थाउजेंड, और इसमें सिर्फ टू थाउजेंड। तो रिस्क के हिसाब से कौन सा अच्छा है सर? जिसमें कम डेविएशन है। यहां तक ठीक है। It means अगर कोई मुझे बोले कि कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए तो मैं कहूंगा प्रोजेक्ट एक्स। दो फायदे हैं, एक तो एनपीवी भी ज्यादा है और डेविएशन भी कम है। लेकिन बात आती कॉन्फ्लिक्ट की, ऐसा होता है इधर तीन हजार और इधर दो हजार, फिर क्या करते? फिर अगर एनपीवी के हिसाब से सोचूं तो प्रोजेक्ट एक्स अच्छा है और डेविएशन के हिसाब से सोचूं तो ये अच्छा है। क्या किया जाए? एक्स वाई। तब यहां कॉन्फ्लिक्ट आ रहा है, इसमें एनपीवी ज्यादा है, इसमें डेविएशन कम है। उस कंडीशन में हम रेशियो निकालते, रेशियो, और रेशियो निकाल रहा हूं मैं three thousand divided by five thousand, तो रेशियो कितना आ गया पॉइंट सिक्स जीरो। और इसका बताओ sir two thousand divided by four thousand, इसका कितना आ गया पॉइंट फाइव जीरो। ठीक है जी। अब सोच के बताइए ये प्रोजेक्ट अच्छा है? हाँ जी, आराम से सोच के बताइए, ये अच्छा है या ये अच्छा है? हाँ, अब, अब इसको रीड कर सकते कि रीड करने की कोशिश करेंगे। सर यहां पांच हजार रुपया कमाकर तीन हजार का डेविएशन हो सकता, मतलब इस रेशो को समझने की कोशिश करो। एक रुपया कमाई होने पर डेविएशन कितने का हो सकता है? साठ पैसा का, और यहां पचास पैसे का। क्या अच्छा है, साठ पैसे ऊपर नीचे हो कि पचास पैसे? सो साठ पैसे में ज्यादा फ्लक्चुएशन है और पचास, एक ही रुपए तो कमा रहे हो यार, यहां तो साठ पैसे का फ्लक्चुएशन है और यहां पचास पैसे का, तो सर ये ज्यादा अच्छा है। इसको बोला जाता है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। कब जरूरत पड़ती है? जब कॉन्फ्लिक्ट आता है। फॉर्मूला क्या है? Standard deviation divided by X bar.
समझाना नहीं चाहिए था, यहाँ समझाना मेरी मजबूरी बन गई थी, इसी वजह। कोई दिक्कत है क्या? तो बस, और देखेंगे जिसका कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन कम है उसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे, जिसका सीवी कम है उसको हम एक्सेप्ट करेंगे। ठीक है जी, ठीक है सर, चले आगे। चलो जी, क्वेश्चन उठाए क्या? हाँ सर, क्वेश्चन उठा। क्वेश्चन है पहले एग्जाम्पल के थ्रू समझाने की, एग्जाम्पल जरूरी है। तो एनपीवी दिया हुआ है और प्रोबेबिलिटी दी। एनपीवी कितना हो सकता है? 400 हो सकता है लैक्स में, इसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फोर हंड्रेड भी हो सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट टू, और ट्वेंटी भी हो सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फोर। और प्रोबेबिलिटी का टोटल क्या होता है? 1। सबसे पहले मांगा है आपसे कि आप निकालिए एक्सपेक्टेड एनपीवी, निकाल सकते हैं। फिर दूसरे नंबर पे मांगा है स्टैंडर्ड डेविएशन, ये भी निकाल सकते हैं। और तीसरे नंबर पे मांगा है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन, ये भी निकाला जा सकता है। एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालने का भी क्वेश्चन आ जाता है यार, इतना आसान है सर। 400 इंटू पॉइंट फोर, ये 100 इंटू पॉइंट टू, ये, और इन सबको टोटल किया तो 188। This is expected NPV, या इसी को क्या बोलते हैं हम? एक्स बार। हम एक लाइन में भी निकाल सकते हैं, निकल गया। अब बताओ 188 आएगा, पर क्या 400 भी आ सकता? आ सकता है। तो क्या डेविएशन हो सकता है? यस, डेविएशन हो सकता है। स्क्वायर किया x minus x bar square. Square क्यों करते हो सर? पोर्टफोलियो में जाइए, ढंग से समझा रखा। इतना डेविएशन होने की प्रोबेबिलिटी कितना है? पॉइंट फोर, क्योंकि मुझे ये वेरिएंस में दिखाना होता है, वेरिएंस मतलब स्क्वायर में दिखाना होता है। बाकी मैंने बहुत ज्यादा डिस्कशन कर। सर 100 भी आ सकता है, यस, तो डेविएशन है, और इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है? पॉइंट टू। और ये भी हो सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट, और स्क्वायर रूट कर दिया तो आ गया हमारा one seventy five point five four. तो सर जी एक्सपेक्टेड एनपीवी, एनपीवी 188 आ सकता है, पर डेविएशन भी हो सकता है 175 का। तो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकालना है तो आंसर आ गया पॉइंट नाइन थ्री। मतलब एक रुपए कमाओगे दिक्कत नहीं है, पर नीचे भी क-, हो सकता है, ज्यादा भी हो सकता है। ठीक है, अब बनाते हैं क्वेश्चन। तो क्वेश्चन अच्छा है, क्वेश्चन नंबर 15 एग्जाम में आया हुआ है जून 2014 को, 8 नंबर का क्वेश्चन है। प्लीज इस क्वेश्चन को देखकर जाओगे, अच्छा क्वेश्चन है सीरियसली। लिखा company is considering two mutually exclusive proposal. Mutually exclusive का मतलब क्या समझते हो कि सर प्रोजेक्ट एक्स और वाई में से कोई एक सेलेक्ट करना है।
प्रोजेक्ट एक्स कितने का है जी? तीन लाख। और प्रोजेक्ट वाई कितने का है? तीन लाख साठ हजार। ठीक है। You have been given below the NPV निकाल कर दे दिया और प्रोबेबिलिटी निकाल कर दे दिया। ठीक है। प्रोजेक्ट एक्स एनपीवी है thirty thousand, sixty thousand, one lakh twenty thousand, one lakh, और ये प्रोबेबिलिटी दिया है। तो सबसे पहले क्या मांगा है? Expected NPV. तो सर इन सबको मल्टीप्लाई करके टोटल कर देंगे। यस, तो एक्सपेक्टेड एनपीवी आ गया। प्रोजेक्ट एक्स की बात करना, एक्सपेक्टेड एनपीवी आ गया है नाइन्टी थाउजेंड आ रहा है सर, नाइन्टी थाउजेंड। ठीक, ये किसकी बात है? प्रोजेक्ट एक्स। और इन्होंने टेबल में ही क्या बनाया? स्टैंडर्ड डेविएशन, और स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लिया। तो अगर मैं कहूँ प्रोजेक्ट एक्स में एनपीवी आ रहा है नाइन्टी थाउजेंड और प्रोजेक्ट वाई में भी एनपीवी आ रहा है नाइन्टी थाउजेंड, तो दोनों में एनपीवी नब्बे हजार नब्बे हजार आ रहा है। अभी क्या निकालना? स्टैंडर्ड डेविएशन। ये क्वेश्चन मैंने करवा रखा है। स्टैंडर्ड डेविएशन जरूरी नहीं कि ऐसे करो, स्टैंडर्ड डेविएशन आपको जैसे करना है ऐसे जैसे करो, स्टैंडर्ड डेविएशन इतना ही। तो क्वेश्चन का आंसर मैं यही दे सकता हूं कि कौन सा प्रोजेक्ट करोगे। अगर मैं कह रहा हूं एक्स में भी नब्बे हजार एनपीवी आ रहा है और वाई में भी नब्बे हजार एनपीवी आ रहा है, तो एनपीवी तो दोनों में बराबर है। और एक्स में एसडी है three seven nine four seven और वाई में स्टैंडर्ड डेविएशन है four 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 nine seven. तो उस हिसाब से देखो तो यार नब्बे हजार मिलेगा और डेविएशन भी कम है, तो प्रोजेक्ट एक्स कर लेना चाहिए। That's it. पर क्वेश्चन में ये मांगा है, ये मांगा है और पूछ रहा है कि कौन सा प्रोजेक्ट ज़्यादा रिस्की है, तो उन्होंने कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकाला है। हालांकि बिना कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन के मैं बता सकता हूं कि ये ज़्यादा रिस्की, पर उन्होंने सीवी निकाला है, तो सीवी निकालना तो हमको आता है, point four two point five zero. तो यार इसका है ज़्यादा CV, it means project Y ज़्यादा रिस्की है। फिर क्या मांगा है इसके बाद? सर इसके बाद पीवीसीआई मांगा है, सॉरी पीआई मांगा है। और पीआई का फॉर्मूला क्या होता है? PVCI divided by PVCO. Project X की बात करो, पैसा कितना लग रहा है? तीन लाख। पैसा जा रहा है तीन लाख, पैसा आ कितना? पीवीसीआई नहीं दिया है, तो सर एनपीवी निकालने का हमको फॉर्मूला पता है, NPV is equal.
NPV is equal to PVCI minus PVCO. तो एनपीवी हमने निकाला हुआ है नब्बे हजार, मानते हो? एक्स की बात कर रहा हूं, इसका एनपीवी निकला है नाइन्टी थाउजेंड। क्या पीवीसीआई हमको मालूम है? नहीं सर, पर पीवीसीए सीओ मालूम है तीन लाख। तो नो दो डाउट ये प्लस हो जाएगा और यहाँ कितना जाएगा तीन लाख नब्बे हजार, तो पीआई निकल जाएगा। बच्चों वाला काम था ये, मैं करवा रहा हूँ आपको। तो यहाँ पीआई निकला है one point three zero, one point two five. हालांकि उसने कहीं भी ये नहीं बोला कि कौन सा प्रोजेक्ट करेंगे। पहले नंबर पे बोला एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालो, निकाल लिया। दूसरे नंबर पे बोला है कि यार आप स्टैंडर्ड डेविएशन निकालो, वो भी निकाल लिया। तीसरे नंबर पे बोला कौन सा ज़्यादा रिस्की है, बता दिया कौन सा ज़्यादा रिस्की है, सीवी निकाल कर। और चौथे नंबर पे पीआई मांगा है, पता नहीं क्यों मांगा, हमने पीआई भी निकाला। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ये भी अच्छा क्वेश्चन। कब आया था सर? एग्जाम में आया था दिसंबर दो हज़ार बारह में। पढ़े जी? हाँ सर। लिखा company has developed a new toy, toy develop कर रहा है with which has been estimated life कितना है सर? तीन साल। To manufacture the toy the company will have to purchase, बोले मशीन खरीदा जाएगा, कितने में खरीदा? आठ लाख साठ हजार। तो आठ लाख साठ हजार की हो मशीन, मशीन का cost. The machine will have to scrapped, तीन साल बाद बेच देंगे। और सेल्वेज लाइफ कितनी है? लाइफ है सर तीन साल। और सेल्वेज दिया है, और सेल्वेज कितना दिया है यार? एक लाख दस हजार। वेरिएबल कॉस्ट कितना लेना है? Forty percent of sales price, ठीक है, variable cost. Fix expenses apart from depreciation will be ये फिफ्टी थाउजेंड है, फाइव थाउजेंड नहीं, च-, उसको चेंज कर लेना पचास हजार। तो फिक्स एक्सपेंसेस भी दिया, fix cost fifty thousand. Besides advertisement, advertising and selling expenses will have to be incurred एक लाख रुपए इन फर्स्ट ईयर, एक लाख पचास हजार इन सेकेंड ईयर और fifty thousand in third year. हमको सी एफ ए टी निकालना पड़ेगा।
और सी एफ ए टी तीनों साल का अलग अलग आएगा, पहले साल का अलग, दूसरे साल का अलग, तीसरे साल का, ठीक है। एनपीवी निकालना है बस। जब सेल्स दिया है तो पहले साल सेल्स बारह लाख भी हो सकता है, सात लाख भी हो सकता है, दो लाख भी हो सकता है। इस बार उन्होंने एनपीवी अलग-अलग नहीं दिया, इस बार उन्होंने सेल्स अलग-अलग दिया है, तो कोई समस्या नहीं है। हम एक्सपेक्टेड सेल्स निकाल लेंगे पहले साल का, एक्सपेक्टेड सेल्स निकाल लेंगे दूसरे साल का, और प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके एक्सपेक्टेड सेल्स निकाल लेंगे तीसरे। टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट और कॉस्ट ऑफ कैपिटल है पंद्रह percent. Prepare schedule computing the probable sales. Probable sales मतलब एस्टिमेटेड सेल्स। बताओ ये भी कोई पूछने वाली बात है, एस्टिमेटेड सेल्स निकालिए, क्योंकि नया प्रोडक्ट है तो हमको पता नहीं लगता कि कितना सेल्स हो सकता है, तो हम कहते हैं कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। और इसके अलावा आपको क्या निकालना है, एनपीवी निकालना। Ignore tax on salvage value बोल दिया, बोले जब आप सेल्वेज टर्मिनल वैल्यू, बोले सेल्वेज जो होगा ना उस पर कोई कैपिटल गेन टैक्स का चक्कर मत रखना भाई, जैसे कि वैसे कर दे। और फैक्टर दे रखा है फर्स्ट ईयर का, सेकंड ईयर का, थर्ड ईयर। इस क्वेश्चन को करना है तो कैसे करें, कुछ नहीं सर, सीएफएटी निकालेंगे। सेल्स भर निकालते वक्त आप प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके प्रोबेबल सेल्स निकाल लेते, पहला काम तो वो करते, तो उन्होंने प्रोबेबल सेल्स निकाला होगा। ये सेल्स है, मल्टीप्लाई किया तो ये पहले साल का सेल्स आ गया, ये दूसरे साल का सेल्स आ गया और सेल्स आ गया थर्ड ईयर। अब हमको जब सेल्स पता लग गया तो हम वेरिएबल कॉस्ट माइनस कर देंगे, तो यहाँ क्या जाएगा सर, कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन में से क्या माइनस करेंगे, फिक्स कॉस्ट पचास हजार, पचास हजार, पचास हजार, और क्या माइनस करेंगे, डेप्रिसिएशन। और डेप्रिसिएशन का मेथड कौन सा है, एसएलएम, तो ये डेप्रिसिएशन भी माइनस कर दिया। अब जो आया उसमें से एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस भी माइनस कर दिया, तो ये आ गया sir profit before tax. Tax minus किया तो ये आ गया profit after tax, depreciation add back कर दिया और लास्ट में सेल्वेज वैल्यू भी प्लस कर दिया, सेल्वेज जो मिलेगा वो भी प्लस, हालांकि हम टेबल में अलग से दिखाते हैं, कोई समस्या नहीं, लास्ट में सेल्वेज भी आएगा। तो टोटल मिलाकर हमें पहले साल आएगा 3.14, दूसरे साल आएगा 7.16 और थर्ड ईयर में आएगा 6.36। यहाँ इन्होंने सी एफ ए टी गलत लिख दिया है, यहाँ आना चाहिए, ठीक तो है, 3.06 आना चाहिए। ये सेल्वेज यहाँ क्यों किया, यहाँ आएगा 3.06, देख लेना आप, यहाँ, यहाँ ठीक है।
यहाँ 3.14 गलती से लिख दिया था, आप देख लोगे कैलकुलेशन तो आप संभाल लोगे। और इसको फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया, तो ये आ गया हमारा पीवीसीआई, उसमें से कैश आउटफ्लो 8.60 था, पक्का ना यार, आठ लाख साठ हज़ार, हाँ सर आठ लाख साठ हज़ार था। तो आठ लाख साठ हज़ार जैसे ही माइनस किया तो ये एनपीवी क्या पॉजिटिव आ गया है, यस। और अगर एनपीवी पॉजिटिव आया तो क्या प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए, यस, एक्सेप्ट। ठीक है, इस क्वेश्चन में कुछ स्पेशल बात नहीं थी, याद करो रिप्लेसमेंट में कितना क्वेश्चन रीड करने में टाइम लगता था। ये प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच का बड़ा क्वेश्चन है, लेकिन बड़ा क्वेश्चन होने के बावजूद क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि हमसे नहीं बनेगा, आसान क्वेश्चन था। और एक क्वेश्चन लेते हैं, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है। अलग का मतलब ऐसा क्वेश्चन हमने नहीं पढ़ा है और हमारे सिलेबस में भी नहीं है। देखा जाए तो क्या है, बस एक बार मैं क्वेश्चन के ही थ्रू आपको समझाने की कोशिश करता हूँ आराम से। A manager is trying to decide which of three mutually exclusive pro-, project X, Y or Z to undertake. बोल रहा है भाई X करे कि Y करे कि Z करे, तीन प्रोजेक्ट है X, Y, Z. Each of the project could lead to varying net profit which are classified as outcome 1, 2, 3 और नेट प्रॉफिट बता दिया और मैट्रिक्स से बताया हुआ। ठीक है सर, तैयार है। अ, प्रोजेक्ट एक्स में अगर सिचुएशन खराब रही तो 5 लाख हो सकता है, इसमें 7 लाख, इसमें जेड 9 लाख। सोच के बताना किसमें ज़्यादा प्रॉफिट, सर जेड, ठीक है। और मोस्ट लाइकली से, मोस्ट लाइकली का मतलब क्या होता है? मोस्ट लाइकली का मतलब होता है सर जहाँ प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा है, मोस्ट लाइकली यूज आएगा इसका आगे, जहाँ प्रोबेबिलिटी ज़्यादा हो उसको बोलते हैं मोस्ट लाइकली, ज़्यादा होने के चांसेस। उसमें भी नेट प्रॉफिट बताया और बेस्ट में भी नेट प्रॉफिट बताया। पहले नंबर पे क्या मांग रहा है, which project should be undertake using expected value criteria. Expected शब्द आता है ना, एक्सपेक्टेड शब्द, इसका मतलब सीधा है कि आपको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, बस एक्सपेक्टेड शब्द आपको समझना पड़ेगा, ठीक है, ठीक है। तो अगर प्रोजेक्ट एक्स का मुझे एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालना तो प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ठीक है सर। तो प्रोजेक्ट एक्स का एक्सपेक्टेड वैल्यू निकल आएगा, वो आएगा 9,15,000। ऐसे प्रोजेक्ट वाई का एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालना है तो इसको प्रोबेबिलिटी से, इसको प्रोबेबिलिटी, इसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दिया तो आ गया 9,35,000। ऐसे प्रोजेक्ट जेड का करना है तो वो आ गया 10,10,000।
किसमें सबसे ज्यादा एक्सपेक्टेड वैल्यू दिख रही है सर? प्रोजेक्ट जेड। तो कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए? अगर if the project with higher expected value of profit then project Z should be accept. ठीक है सर, ये तो वैसे भी हो जाता है, इसमें क्या स्पेशल ना, इसमें स्पेशल नहीं है भाई। सुनो, स्पेशल तो इसमें है, टू में। Which project should be chosen if minimum maximum regret rule is applicable. ठीक है सर, ये क्या चीज है, ये तो खास बात है। अब ध्यान से समझना मेरी बात, सुनना, सुनोगे ध्यान से। ये बताओ इस सिचुएशन में इसको प्रॉफिट कितना है सर? पाँच लाख। यहाँ नेट प्रॉफिट कितना है? सात लाख। यहाँ नेट प्रॉफिट कितना है? नौ। अब आपस में कंपैरिजन करो, एक्स क्या दुखी है? हाँ। वाई भी दुखी है, कम दुखी है, और जेड तो दुखी ही नहीं है। अगर ये सिचुएशन होती है वर्स्ट सिचुएशन, तो देखा जाए तो जेड का ज्यादा प्रॉफिट है एक्स की अपेक्षा, कितना रुपए? चार लाख। और वाई से भी ज्यादा प्रॉफिट है पर उतना नहीं है, कितना? दो लाख। और यहाँ तो रिग्रेट वाली बात ही नहीं। It means देखोगे तो एक्स बहुत ज्यादा दुखी है, इसको, इसका डिफरेंस जो है वो कितने का है? चार लाख मैक्सिमम। ठीक है, ठीक है सर। ऐसे ही मोस्ट लाइकली सिचुएशन में भी सबसे ज्यादा अभी भी जेड का प्रॉफिट है और इसको जो लॉस है इसको दिख रहा कितना ज्यादा सर? एक लाख पचास हजार। इस तरह से हम दिखा रहे हैं कि कहाँ मैक्सिमम है और वही हमने यहाँ काम किया। इसी टेबल के हिसाब से हमने यहाँ निकाला है, यहाँ आ गया चार लाख, यहाँ आ गया दो लाख, यहाँ जीरो। ठीक है जी। अच्छा तो सर आपने हाईएस्ट से यहाँ डिफरेंस निकाला है, यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? यहाँ तक। अब ध्यान से समझना, यहाँ लिखा maximum regret is four lakh with project X, मतलब ये सिचुएशन, ये सिचुएशन, ये सिचुएशन, बोलो सबसे ज्यादा चार लाख क्या है सर? चार लाख का मतलब समझ रहे हो, चार लाख का दुख है बस सर, क्योंकि जेड का हमसे चार लाख ज्यादा है। तो अगर मैं कहूं पूरे जेड को देखो अच्छे से, सॉरी एक्स को देखो, तो यहां मैक्सिमम कितने का लॉस है सर? ये है, ये मैक्सिमम रिग्रेट चार लाख। यहां बताओ इसका मैक्सिमम कितना है सर? ये दिख रहा है ढाई लाख। और यहां बताओ इसका मैक्सिमम कितना है? तीन लाख।
इसको भी मैं रिग्रेट बोलूं, मैं लॉस बोलूं चलेगा। इस यहाँ लॉस है चार लाख, यहाँ लॉस है ढाई लाख, यहाँ लॉस है तीन लाख। तो अब तीनों में, तीनों में कंपैरिजन करो, सबसे कम दुखी कौन है? सबसे कम दुखी इसको कितने का मैक्सिमम सर? इसको चार लाख और इसको ढाई लाख, इसको तीन लाख। इसमें सबसे ज्यादा बोले ठीक है दुखी तो तीनों ही दिख रहा है अभी, सबको कहीं ना कहीं लॉस है, पर कम दुखी कौन सा? मिनिमम सर ढाई लाख। तो सर प्रोजेक्ट वाई कर लेना चाहिए। ये भी एक तरीका होता है, हालांकि चलन से हट गया पर क्वेश्चन डाला है। तो लिखा है project Y should be selected, minimum regret rule is used. Out of syllabus है क्वेश्चन था आपके सीए में मॉड्यूल में, इसलिए मैंने करवा दिया। सीए में तो है ही नहीं बोल, ठीक है। अजीब सा क्वेश्चन था, अजीब सा। चलो जी, तो ये था प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच। अब दूसरा कर रहे हैं हम लोग रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट। अच्छा टॉपिक है, R A D R, risk adjusted discounting rate. Sir ये क्या बोलता, समझ लो कॉन्सेप्ट समझ लो पहले, दिक्कत नहीं होगी। कॉन्सेप्ट ये है कि मुझे आप लोगों से पैसे चाहिए सर, ये हूं मैं PAVAN SIR और ये है आप लोग, और मैं कहता हूं सर जी कि मुझे आप लोगों से पैसे चाहिए, ठीक है सर। पैसे किस लिए चाहिए? पैसे मैं किसी बिजनेस में लगाना चाहता हूं, और ऐसा नहीं है कि रिटर्न नहीं मिलेगा, उस पर जो भी कमाई होगी हम आपस में बांट लेंगे, ठीक है सर। बताओ, या फिर एक काम करो, आप एक फिक्स रिटर्न मुझसे ले लेना, टेंशन नहीं खत्म। बोले ठीक है, पर ये तो बताइए सर कि आप किस प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहते हैं। हाँ मैं कहता हूं मैं क्लासेस ओपन करना चाहता हूं बड़े रूप में और इसमें पैसा लगाना चाहता हूं। तो आप कहते हो ठीक है, मतलब ये एक मेरा प्रोजेक्ट है, एक प्रोजेक्ट ये, इसमें पैसा लगाना चाहता हूं, तो बोलो कितना रिटर्न, क्या आप पंद्रह परसेंट पे तैयार हो सकते हो? आपने कहा हाँ ठीक है, पंद्रह परसेंट बहुत है, चलेगा। पंद्रह परसेंट पे आप लोग तैयार हो गए, क्योंकि आपके मन में था कि ठीक है सर क्लासेस चलाना चाहते, अभी भी क्लासेस चल रही है तो आगे और एक्सपांड करना चाहते तो हो सकता है कि कमाई होगी, पंद्रह परसेंट बहुत है, मार्केट में तो उससे भी कम मिल रहा है, तो पंद्रह परसेंट सफिशिएंट है हमारे। आप लोग पैसे देने को तैयार हो गए, नो डाउट। कितने परसेंट पे? फिफ्टीन परसेंट। पर अगर मैं कहूं मुझे आपसे पैसे चाहिए और मैं जिस प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा हूं, सुनो, मैं जहाँ पैसा लगाना चाहता हूँ वो ऐसा प्रोजेक्ट है, ऐसा प्रोजेक्ट है। मैं ये सोच रहा हूँ, दिक्कत क्या है, मैं ये सोच रहा हूँ कि यार प्रॉब्लम है कि आप लोग जो भी याद करते हो ना सबके सब भूल जाते हो। हाँ सर भूल जाते सीरियसली। तो मैं एक ऐसी दवाई बनाना चाहता हूँ, ऐसी मेडिसिन बनाना चाहता हूँ, जैसे ही आपने खाया आपको पूरा याद रह जाएगा। एक बार खाओ सब कुछ याद आ जाएगा। इस प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहिए। बोलो क्या आप तैयार हो जाओगे? सर कैसा ऐसा कोई प्रोजेक्ट? हाँ भाई, क्या आप इसमें पैसे लगाने को तैयार है? हाँ पंद्रह परसेंट पे। क्या इसमें तैयार हो जाओगे? नहीं होगे, आप नहीं होगे। और मैं आपको लालच दूँगा, चलो बीस ले लेना, चलो पच्चीस ले लेना, आप तो तैयार हो जाओ। और हो सकता है लालची लोग हो, तैयार हो जाओगे। आपने कहा ठीक है सर, पर हमें रिटर्न कितना चाहिए? पच्चीस परसेंट चाहिए। क्या कहना चाहता ये कहना चाहता हूँ कि जो प्रोजेक्ट कम रिस्की है उसमें रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न आपका कम होगा, और जो प्रोजेक्ट ज्यादा रिस्की है, रिस्क ज्यादा है तो आपका रिटर्न भी क्या चाहिए, आपको ज्यादा चाहिए। अभी तक कैपिटल बजटिंग में क्या कर रहे थे कि यार प्रोजेक्ट वन हो, टू है, थ्री, हमें रिस्क नहीं देख रहे थे, एक ही डिस्काउंटिंग रेट लेते थे टेन परसेंट और उसी से सबका डिस्काउंटिंग करते थे। यही करते थे ना यार, जो कि गलत है। आप कैसे कंपैरिजन कर सकते हो? अगर रिस्क अलग-अलग है तो रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न भी अलग-अलग होना चाहिए। इंपॉर्टेंट, it means यहाँ रेट अलग होना चाहिए, यहाँ रेट अलग होना चाहिए। इसी को बोला जाता है रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग, इसी को बोलते हैं R A D R, risk adjusted discounting. ठीक है, तो टोटल मिलाकर दो क्वेश्चन है, पर आपको आया एक ही क्वेश्चन है, तो मैं उस मैटर पे बात नहीं करूँगा ज़्यादा कि आर ए डी आर निकाला कैसे। हालाँकि उसको निकालने का फॉर्मूला होता है सी ए पी एम, पर वो क्वेश्चन आपको है नहीं। सी ए पी एम का फॉर्मूला होता है R F plus risk premium plus into risk index, ये सी ए पी एम जैसा फॉर्मूला होता है। ठीक है, पर आपको बिल्कुल क्वेश्चन सिंपल आया तो सिंपल तरीके से कर लेते। एक बात है आर ए डी आर में बस समझने वाली और सुनने वाली एक ही बात है, अगर रिस्क ज़्यादा है तो डिस्काउंटिंग रेट भी ज़्यादा होना। चलो क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर एटीन। टोटल मिला के इसके दो क्वेश्चन होना चाहिए था, पर यार जो मैंने निकाला उसमें एक ही क्वेश्चन है। तो ये क्या है, ये थियोरी डला हुआ, ये काम का नहीं, थियोरी काम का नहीं। सोचो, R A D R, determine the risk adjusted N P V value of the following project. बोलो पैसा कितना लग रहा है? एक लाख।
लाइफ कितना है? पाँच साल, हर साल आएगा तीस हजार। कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन का मतलब क्या सर? कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन का मतलब होता है रिस्क। तो सोचो ज्यादा सीवी, सीवी ज्यादा है मतलब रिस्क ज्यादा, तो सीवी कहाँ ज्यादा है? यहाँ, तो रिस्क भी ज्यादा है, और रिस्क ज्यादा है तो R A D R risk adjusted discounting rate भी तो ज्यादा होना चाहिए। कहना कहा क्या चाहते हो सर? यहाँ सीवी कम है तो रिस्क कम है, रिस्क कम है तो आर ए डिस्काउंटिंग रेट भी कम ही होना चाहिए। It means यहाँ जब डिस्काउंटिंग रेट यूज करोगे तो कितना परसेंट करोगे? बारह परसेंट। यहाँ जब डिस्काउंटिंग रेट यूज करोगे तो कितना परसेंट करोगे? फोर्टीन परसेंट। उसकी वजह रिस्क ज्यादा है, और यहाँ सिक्सटीन परसेंट, और फैक्टर भी दिया है। छह नंबर का क्वेश्चन आया था दिसंबर दो हज़ार चौदह में, कुछ नहीं है भाई, आपको सीधा तीस हजार को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तीस हजार into three point six zero five minus करोगे एक लाख, आंसर आ गया eight one five zero, NPV आ गया एट वन फाइव जीरो। ऐसे ही आ गया two four one eight six, discounting rate कितना यूज करना? फोर्टीन परसेंट, और ये आ गया वन नाइन वन एट जीरो। कौन सा प्रोजेक्ट यूज, अ, अ, जिसका एनपीवी ज़्यादा है? तो देखा जाए तो बिल्कुल ही सिंपल है, कुछ है नहीं, बस एक कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करो कि अगर प्रोजेक्ट अलग-अलग है, रिस्क अलग-अलग है, तो डिस्काउंटिंग रेट भी अलग-अलग होना चाहिए। खत्म तो ठीक, कैसा लगा? मजा आ गया। अब आगे point number three, three certainty equivalent approach. Certainty equivalent approach करें क्या चीज, सुनो ध्यान से। मैं किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगा, सर पाँच लाख आने वाला है, और प्रोजेक्ट कितने साल का है? तीन साल का, और मेरे पाँच लाख रुपए लगने वाला, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है पाँच लाख और तीन साल चलेगा। तो सर सी एफ ए टी पहले साल कितना आएगा? सी एफ ए टी की मैं बात, तो मेरा अनुमान है क्योंकि तीन ही साल का प्रोजेक्ट है, मैं सोच रहा हूँ पहले साल आएगा तीन लाख, फिर आएगा दो लाख पचास हजार, फिर आएगा एक लाख पचहत्तर, ठीक है, यही होता था। और डिस्काउंटिंग रेट दिया रहता था कॉस्ट ऑफ कैपिटल दस परसेंट, तो दस परसेंट से इसको डिस्काउंटिंग कर लेते थे, बात खत्म। यही था ना यार। हाँ, और एनपीवी निकाल लेते थे, और एनपीवी पॉजिटिव आए तो एक्सेप्ट। अब दिक्कत क्या है सर? दिक्कत ये है ये रिस्क है कि नहीं है? सर है, तो ये जो आप यूज कर रहे हो ये भी तो रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट है। हाँ, लेकिन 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 मैं ये चाहता हूं ये जो रिस्क है इस कैश फ्लो से ही अगर मैं रिस्क हटा दूं तो दिक्कत क्या है? रिस्क हटाओगे कैसे? रिस्क हटाने के बहुत सारे तरीके हैं, पर मैं एक सिंपल सी बात बोल रहा हूं, बताना। पहले साल कितना आने वाला है? तीन लाख। बोलो हाँ हाँ, तीन लाख रुपए आने वाला है। मैं ऐसा सोच रहा हूं कि क्या हम ऐसा अनुमान लगा सकते हैं कि पक्का पक्का कितना आएगा? वो मैं बता रहा हूं, अनुमान कैसे लगाए वो बात। मैं कह रहा हूं तीन लाख तो यार अनुमानित है, पर कोई शक की बात नहीं है कि इसका अस्सी परसेंट तो पक्का पक्का आएगा, कोई रोक नहीं सकता। इक्विवेलेंट कर रहा हूं मैं, पहले साल दूसरे साल, मतलब यार बहुत सारे प्रोजेक्ट होते हैं। बात समय मैं रिस्क हटाने की कोशिश कर रहा हूं। जो ज्यादा रिस्की प्रोजेक्ट है हो सकता है उसको मैं इंटू सिक्सटी परसेंट करूं कि यार उसमें साठ परसेंट पक्का पक्का आएगा। इस प्रोजेक्ट में थोड़ा कम रिस्क है, अस्सी परसेंट दोनों, हालांकि दोनों में अभी भी रिस्क है, पर दोनों को इक्वल करने की कोशिश कर। बहुत ज्यादा समझा नहीं सकता रिवीजन में, इसलिए मैं ऐसा कर कह रहा हूं, कुछ अलग शब्दों में बोल रहा हूं कि बोलो कितना आएगा एक्सपेक्टेड तीन लाख, पर मैं खुद बोल रहा हूं कि अस्सी परसेंट तो पक्का पक्का आएगा। It means मैं इसमें से इसको मल्टीप्लाई कर दूं पॉइंट एट से, तो तीन लाख इंटू पॉइंट एट कितना होता है? दो लाख चालीस। इसमें रिस्क था, पॉइंट एट से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया दो लाख चालीस हजार, और ये पॉइंट एट क्वेश्चन में दिया रहेगा, इसको बोलते हैं सर्टिनिटी इक्विवेलेंट, सर्टिनिटी इक्विवेलेंट से मल्टीप्लाई कर दिया, कर दिया तो ये आ गया। इसको बोल रहा हूं मैं risk free cash flow, risk free, यहां रिस्क था, रिस्क हटाया तो रिस्क फ्री बन गया, रिस्क फ्री कैश फ्लो, या इसको बोला जाता है सर्टेन कैश फ्लो। ऐसे सेकेंड ईयर का मल्टीप्लाई किया करूंगा पॉइंट सेवन से, पॉइंट सेवन कहां से आया, दिया रहेगा, तो दो लाख पचास हजार इंटू पॉइंट सेवन, तो सर ये आ गया one lakh seventy five thousand. और सर इसका, इसका कुछ भी ले लो, मैंने पॉइंट फाइव ले लिया, एक लाख पचहत्तर हजार इंटू पॉइंट फाइव, तो यहाँ आ जाएगा eighty seven five hundred. It means sir आपने क्या किया है, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने जो एक्सपेक्टेड कैश फ्लो था उसको मैंने कन्वर्ट करवा दिया किसमें, रिस्क फ्री कैश फ्लो में, सॉरी रिस्क फ्री कैश फ्लो में कन्वर्ट कर दिया। अब मुझे डिस्काउंटिंग करना, तो सर इंपॉर्टेंट है, सुनना सुनना सुनोगे तो सर अब इसको जो डिस्काउंटिंग करोगे क्या वो टेन परसेंट से ही करोगे? नहीं भाई नहीं, इसको जो डिस्काउंटिंग करेंगे हम अब करेंगे रिस्क फ्री रेट से।
क्या ये रिस्क था? यस, तो इसको डिस्काउंटिंग करते थे रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग। क्या रिस्क हटा दिया? यस, तो इसको जो डिस्काउंटिंग करोगे वो रिस्क फ्री रेट से डिस्काउंटिंग करोगे। ठीक है सर, बात समझ में आ गई बस। और एनपीवी निकालना है, एनपीवी पॉजिटिव आएगा तो एक्सेप्ट, नेगेटिव आएगा तो रिजेक्ट। देखिए तो सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच में सबसे पहले आपको क्या निकालना है, आपको सर्टेन कैश फ्लो निकालना है या रिस्क फ्री कैश फ्लो निकालना है। और कैसे निकालना है, बोले एक्सपेक्टेड कैश फ्लो होगा उसको मल्टीप्लाई किससे करेंगे, सर्टेनिटी इक्विवेलेंट से मल्टीप्लाई करेंगे। उसके बाद एनपीवी निकालेंगे। ये इंपॉर्टेंट है, आपको रिस्क फ्री रेट यूज करना है। सर्टेनिटी से अगर आप सीई से मल्टीप्लाई किया तो कसम खा लो कि हमको रिस्क फ्री रेट ही यूज करना है, risk free discounting rate use. चलो क्वेश्चन बनाए क्या, पहला क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, कब आया था एग्जाम में, दिसंबर 2019, 10 नंबर का क्वेश्चन है भाई, 10 नंबर का क्वेश्चन। देखा, Jaspal limited is currently considering two mutually exclusive proposal, A और बी। दो प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट ए प्रोजेक्ट बी। पैसा लग रहा है इसमें 15,000, इसमें लग रहा है 20,000। लाइफ है इसकी भी 3 साल, इसकी भी 3 साल, और हर साल आएगा 7,000 और इसमें आएगा 10,000। और रिस्क इंडेक्स दे रखा है 0.4 और 1.8। सोच समझ के बोलना कौन सा ज्यादा रिस्की है। सर प्रोजेक्ट बी। अगर R A D R use करना होता, पता नहीं क्या मांग रहा, अगर R A D R risk adjusted discounting rate use करना होता तो मैं प्रोजेक्ट बी में ज्यादा रेट लेता। In addition, the firm use two different technique to adjust for the different risk level. दो टेक्निक यूज कर रहे हैं बोले, एक का नाम है सर्टेनिटी इक्विवेलेंट और एक का नाम है risk adjusted discounting rate. Question इतना अच्छा है कि दोनों अप्रोच का यही यूज हो जाए। और एडिशनल इंफॉर्मेशन, अगर आपको सर्टेनिटी इक्विवेलेंट लेना है तो पहले साल जो 7,000 है और दूसरे साल जो 7,000 है और तीसरे साल जो 7,000 रुपए है, ये तो एक्सपेक्टेड है। उसको अगर सर्टेनिटी इक्विवेलेंट यूज करना है तो इसको मल्टीप्लाई करना 0.95 से, इसको आ जाएगा 0.90 से और ये भी आ जाएगा पॉइंट नाइन। अगर इससे मल्टीप्लाई करोगे तो जो आएगा उसको बोलते हैं रिस्क फ्री कैश फ्लो। तो वो फैक्टर दे रखा है। बोले अगर R A D R use करना होता, मतलब अगर आपको ये मल्टीप्लाई नहीं करना, इसी को यूज करना है, तो बोले फिर जहां ज्यादा रिस्क है वहां डिस्काउंटिंग रेट ज्यादा लेना। मतलब सोचो रिस्क इंडेक्स है 0.4, तो अगर मुझे R A D R use करना होता तो मैं आर ए डी आर कितना यूज करता, 9%। मतलब इसको डिस्काउंटिंग किससे करता, 9%।
और यहाँ 1.8 है, 1.8 मतलब इसको अगर डिस्काउंटिंग रेट लेता, यही वाला कैश फ्लो लेता, तो यहाँ डिस्काउंटिंग किससे करना पड़ता, 16% से। अगर हम risk adjusted discounting rate use करते तो। पर अगर हम कहते इसको हम कन्वर्ट कर देते मल्टीप्लाई करके किसमें, रिस्क फ्री में, तो फिर डिस्काउंटिंग रेट यूज ये नहीं करते, डिस्काउंटिंग रेट यूज करते जिसमें रिस्क होता ही नहीं। मतलब अगर सीई अप्रोच यूज करता तो डिस्काउंटिंग किससे करता, 7%। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है जो डिस्कशन कर, आधे से ज़्यादा बच्चों को पता ही नहीं होता कि हमको डिस्काउंटिंग किस रेट। और कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या है, 10%। अगर हम रिस्क को इग्नोर कर दे तो जो कैश फ्लो है उसको, इसको भी 10% से डिस्काउंटिंग कीजिए, इसको भी 10% से डिस्काउंटिंग कीजिए और एनपीवी निकाल लीजिए। बात खत्म। देखते सबसे पहले एनपीवी निकालना है और डिस्काउंटिंग रेट कितना लेना है, 10%। इट मीन्स रिस्क पड़ने से पहले जैसा कैपिटल बजटिंग कर रहे थे वैसे करो। तो ये तो बहुत सिंपल है, 10% यूज कर लेंगे तो पैसा जाएगा 15,000, 20,000, हर साल आएगा 7,000। डिस्काउंटिंग रेट कितना यूज कर रहे हैं हम, 10%, 10% का फैक्टर, तो ये आ गया और ये आ गया, तो ये एनपीवी निकल गया, ये। और इस हिसाब से देखा जाए तो किसमें एनपीवी बी में ज़्यादा है, तो project B should be accept. Normal जैसे कैपिटल बजटिंग का क्वेश्चन कर रहे थे वैसे। दूसरा, फिर से एनपीवी निकालना है। अगर आप कौन सी अप्रोच यूज कर रहे हो, certainty equivalent approach use, CE approach use, certainty. तो सर्टेनिटी इक्विवेलेंट में हमको करना क्या होता सर, ये जो कैश फ्लो दिया है उसको सीई से मल्टीप्लाई करके रिस्क फ्री कैश फ्लो निकालेंगे और उसको दस सात परसेंट से डिस्काउंटिंग करेंगे। ऐसे ही ये जो दस दस हजार है उसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो रिस्क फ्री कैश फ्लो निकालेंगे और फिर उसको हम डिस्काउंटिंग करेंगे। वही किया है। इट मीन्स 15,000 तो पैसा जाएगा। ये सर ये आया कहाँ से, बात समझने की कोशिश करना, ये कहाँ से आया, ये हमने सीई से मल्टीप्लाई किया है, वो आप कर लोगे मुझे उम्मीद है। 7,000 इंटू पहले कितना था वो देख लेना, ये मिल जाएगा आपको, मुझे पूरी उम्मीद है। और ऐसे ही यहाँ भी, पर डिस्काउंटिंग रेट कितना यूज करेंगे, 7%। क्यों? क्योंकि रिस्क हटा के बात कर रहे हैं, रिस्क हटा के बात कर रहे हैं, इसलिए डिस्काउंट रेट 7। कोई दिक्कत? ठीक है सर, ये भी बात समझ में आ गई। चले।
पॉइंट नंबर वन और टू, कोई दिक्कत नहीं। पॉइंट नंबर थ्री, एनपीवी निकालना अगर हम आरएडीआर यूज करते हैं, अगर हम आरएडीआर यूज करते हैं तो कैश फ्लो यही रहने देना, पर यहाँ डिस्काउंटिंग रेट कितना यूज करना नाइन परसेंट, और यहाँ डिस्काउंटिंग रेट यूज करना सिक्सटीन। वैसे सीई अप्रोच के हिसाब से कौन सा प्रोजेक्ट अच्छा है? ए। रिस्क को कंसीडर किया हमने, कौन सी अप्रोच किया? सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच, तो ए बेटर आया। अगर हम आर ए डी आर यूज करते तो एक को नाइन परसेंट से डिस्काउंटिंग करते और एक को करते सिक्सटीन परसेंट से, तो एनपीवी यहाँ ये आता, यहाँ ये आता। तो उस हिसाब से सोचो तो यहाँ भी प्रोजेक्ट ए अच्छा है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है ए अच्छा कि बी अच्छा? भाई वैसे तो इसमें आपने रिस्क को इग्नोर किया है तो ये तो मैं मानूँगा नहीं, और रिस्क को आपने एडजस्ट किया, दो अप्रोच किया, कौन कौन सी अप्रोच किया? सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच, और कौन सी अप्रोच किया? आर ए डी आर। दोनों ही अप्रोच पे आइए तो दोनों ही अप्रोच से बात करो तो बोले ए अच्छा है, तो हम रिस्क को इग्नोर कर ही नहीं सकते, और रिस्क को कंसीडर करते हैं तो ए ही अच्छा, चाहे कोई भी अप्रोच कीजिए रिस्क को एडजस्ट करने का, तो उस हिसाब से project A is better after adjustment of risk. ठीक है, तो वैसे जवाब दे देना। ठीक है जी, तो तीनों अप्रोच हो और है क्या सर, और हो गए सर्टेनिटी इक्विवेलेंट के तो बहुत सारे क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे आइए, थ्योरी मैं नहीं करवा रहा हूँ अभी, अभी से पहले क्वेश्चन की, अभी पहले कैपिटल बजटिंग की बात कर लें। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में लिखा है textile manufacture company is considering one of two mutually exclusive proposal, project M और प्रोजेक्ट एन। प्रोजेक्ट एम में पैसा लग रहा है आठ लाख चालीस हजार, प्रोजेक्ट एन में पैसा लग रहा है आठ लाख पचहत्तर हजार। और जो प्रोजेक्ट यू, अ, अप्रोच यूज करना है रिस्क को एडजस्टमेंट का, उसका नाम है सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच। अगर ये बोला है सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच, तो इन कैश फ्लो को कन्वर्ट इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो वो जो कन्वर्ट मल्टीप्लाई करने के बाद जो आएगा उसका नाम रहेगा एडजस्टेड कैश फ्लो या रिस्क फ्री कैश फ्लो। देखो ध्यान से, इसी की बात करूं पहले प्रोजेक्ट एम की। ये दिया this is expected cash flow, CE से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया, इसका नाम है एडजस्टेड कैश फ्लो। अब ध्यान से देखना, discounting rate risk free use करेंगे कि risk adjusted? Sir risk adjusted use नहीं करेंगे, रिस्क फ्री यूज करेंगे, क्योंकि आपने रिस्क हटा दिया तो डिस्काउंटिंग रेट कितना यूज करेंगे? सेवन परसेंट। बस यही काम की चीज। एनपीवी आ गया, इसका एनपीवी आ गया सिक्स टू टू वन।
ऐसे ही इसमें भी एनपीवी आ गया 103, तो उस हिसाब से प्रोजेक्ट एन अच्छा है। एजम्पशन लिखना नहीं है, ये सब टेबल वेबल याद है आपका जो क्वेश्चन पेपर उसमें ऐसे एक्सपोनेंशियल टेबल तो आपको लगना है ऐसे भी, तो वो दिया है, वो काम की चीज़ नहीं है। ये क्वेश्चन के बाद का पार्ट छपा हुआ है हमारे ये काम का। चले अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 21 एग्जाम में आया था दिसंबर 2010 नंबर का क्वेश्चन। याद रखना सर्टेनिटी इक्विवेलेंट इतना सिंपल है और एग्जाम में भी आता है, प्लीज अच्छे से करके चले जाओ, ठीक है। पढ़ूं, लिखा है Messrs Jamuna Lal Bajaj limited is considering a project. पैसा कितना लग रहा है? 1 लाख। फर्स्ट एक्सपेक्टेड शब्द लिखा है ना, फर्स्ट ईयर में आएगा 70,000, फिर आएगा 60,000, फिर आएगा 45,000। कॉस्ट ऑफ कैपिटल लिखा 10%, भाई रिस्क फ्री रेट कहाँ है? Due to uncertainty of future, the management decide to reduce cash inflow to thirty, uh, 80%, मतलब यहाँ 0.8 से मल्टीप्लाई होगा, यहाँ 0.7 से मल्टीप्लाई होगा और यहाँ 0.6 से मल्टीप्लाई होगा। पर सर कॉस्ट ऑफ कैपिटल दिया, अब क्या करें, और रिस्क फ्री रेट तो दिया ही नहीं है, अब क्या करेंगे बताओ? हम ये एज्यूम करेंगे कि जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल दिया है वही रिस्क फ्री रेट, बस, और कोई ऑप्शन बचा भी नहीं हमारा। तो बस निकाल लिया सीई, तो ये आ गया risk free cash flow, multiply किया 10% से तो ये आ गया। वैसे मैं फिर से बोलता हूँ, अगर यहाँ रिस्क फ्री रेट भी होता, 7 हो सकता, 6 हो सकता, तो मैं रिस्क फ्री रेट को यूज करता अगर होता तो, पर नहीं दिया है तो हमको 10% ही यूज। ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 22, अच्छा क्वेश्चन है। अ, कब आया था? जून 2017। अच्छा क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि मैं पॉइंट नंबर 3 के लिए बोल रहा हूँ, 3 के लिए। लिखा Delta Corporation is considering investment in one of the following two mutually exclusive proposal. Project A में पैसा लग रहा है 1,80,000, प्रोजेक्ट बी में पैसा लग रहा है 1,60,000। ठीक है। लिखा certainty equivalent approach is employed in evaluating risky investment. Current yield on tree bill treasury bill 5% and the company uses this as risk, मतलब आरएफ दिया भाई साहब, वही तो चाहिए था। आरएफ कितना दिया है? 5%। आरएफ दिया है 5% और सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच में आरएफ का ही यूज किया जाए।
इसके अलावा एक्सपेक्टेड कैश फ्लो दिया है और सर्टेनिटी इक्विवेलेंट दिया। एक्सपेक्टेड कैश फ्लो दिया तो सर्टेनिटी तो कुछ है नहीं है, सीधा हम सर्टेनिटी इक्विवेलेंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो एडजस्टेड कैश फ्लो निकालेंगे, पाँच परसेंट से डिस्काउंटिंग करोगे तो एनपीवी आ जाएगा। ऐसे प्रोजेक्ट बी का करोगे तो सर इसमें स्पेशल क्या था? पॉइंट नंबर वन और टू स्पेशल नहीं है, पॉइंट नंबर थ्री स्पेशल है। थियोरी है पर समझना जरूरी। If the company uses, अगर company R A D R use करता, आर ए डी आर, तो बताइए किस प्रोजेक्ट को ज़्यादा डिस्काउंटिंग रेट्स यूज करता, किस प्रोजेक्ट में रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न ज़्यादा होता, किस प्रोजेक्ट में R A D R rate अलग अलग होता है, रिस्क ज़्यादा तो डिस्काउंटिंग रेट ज़्यादा, आर ए डी आर में यही तो पड़ा है। तो बोल रहा है किस प्रोजेक्ट को हम ज़्यादा डिस्काउंटिंग रेट से डिस्काउंटिंग करते हैं जिसमें रिस्क ज़्यादा है, तो रिस्क किसमें ज़्यादा है ये बताओ, आराम से सुनना बेटे। यह है सर्टेनिटी इक्विवेलेंट, इसको देखकर बताओ, कैश फ्लो को छोड़ो, बस इसी को देख के बताओ किसमें सर्टेनिटी ज्यादा है, सर बी, और जिसमें सर्टेनिटी ज्यादा उसमें रिस्क, जिसमें सर्टेनिटी ज्यादा उसमें रिस्क कम, नाम से ही अपोजिट ही है दोनों, तो जिसमें रिस्क कम है उसमें रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट का क्या यूज होगा, कम ही यूज होगा। रिस्क कम तो आर ए डी आर कम, वही लिखना था बस, वही यहाँ उन्होंने बताया कि नहीं बताया, बस। हायर रेट किसको हायर रेट बोल रहा है, इसके लिए हायर रेट यूज, क्योंकि इसमें सर्टेनिटी कम है, सर्टेनिटी कम है तो ज़्यादा हो जाए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में क्या स्पेशल था सर ये भी बता दो। सर्टेनिटी इक्विवेलेंट कितने क्वेश्चन आए हैं भाई जून दो हज़ार पंद्रह में, ये टॉपिक छोड़ ही नहीं सकते, और जो छोड़ के जा रहे हैं वो बे-, बड़ी बेवकूफ़ी कर रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल सिंपल आते हैं। तो वह पढ़े, लिखा है जयश्री टेक्सटाइल्स, ठीक है, दो प्रोजेक्ट है, एक में लग रहा आठ लाख पचास हजार और एक में लग रहा आठ लाख पच्चीस हजार। और कौन सी अप्रोच यूज करना है, सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच यूज करना है, is use in incorporating risk. और गवर्नमेंट बॉन्ड का रिस्क फ्री रेट दे रखा है छः परसेंट। सर इसमें कुछ नहीं, बस इसमें बस एक चीज़ ध्यान देना, यहाँ सर्टेनिटी फैक्टर ना देके अनसर्टन फैक्टर दे रखा।
और क्या करेगा इंस्टीट्यूट इसके अलावा, और कुछ स्पेशल नहीं है। तो क्या अनसर्टन फैक्टर दे रखा, हमें तो सर्टन फैक्टर चाहिए, निकाला जा सकता है कि हाँ सर इसका आएगा पॉइंट एट, इसका आएगा पॉइंट सेवन और इसका आएगा पॉइंट फाइव। बस इसको यूज ना करके ये वाला यूज करना, बाकी और कुछ नहीं हो जाएगा, ये बिल्कुल पक्का हो जाएगा, कर लोगे इसकी। ओहो, और एक तो अगर देखो तो सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच खत्म हो, कुछ नहीं था। तो तीन रिस्क एंड अनसर्टेनिटी में हमने तीन अप्रोच पढ़ा। एक पढ़ा है हम लोगों ने कौन सा सर, सर्टेनिटी इक्विवेलेंट, पहला कौन सा पढ़ा था, प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच। और प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच में हम क्या करते थे सर, कुछ नहीं करते थे, हम स्टैंडर्ड डेविएशन निकालते थे, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकालते थे और देखते थे कौन सा ज़्यादा रिस्की है। दूसरा पढ़ा R A D R. R A D R में स्पेशल क्या पढ़ा सर, आर ए डी आर में भी कुछ स्पेशल नहीं पढ़ा। आर ए डी आर में हम लोग ये देखते थे, आर ए डी आर में क्या देखते थे यार कि यार कौन सा ज़्यादा रिस्की है, जो ज़्यादा रिस्की है उसमें डिस्काउंटिंग रेट ज़्यादा यूज करते थे। तीसरा पढ़ा सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच, उसमें क्या करते थे सर, उसमें भी कुछ स्पेशल नहीं करते थे, जो एक्सपेक्टेड कैश फ्लो दिया है उसको सीई से मल्टीप्लाई करते थे, तो जो आता था वो आता था रिस्क फ्री कैश फ्लो, और रिस्क फ्री कैश फ्लो को डिस्काउंटिंग करते थे कौन से रेट से, रिस्क फ्री रेट से, तो जो एनपीवी आता था जिसमें एनपीवी ज़्यादा आता था उसको हम एक्सेप्ट करते थे, सिंपल। अब एक है डिसीजन ट्री, बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारे, मैं एक ही क्वेश्चन समझा दूं, अच्छे से समझा दूं, बात ही कर। तो मेरे पास क्वेश्चन बहुत सारे हैं, एक क्वेश्चन ये भी है, मैं पहले देख लूं कि कौन सा अच्छे से समझाया जा सकता है। ये वाला क्वेश्चन समझाया जा सकता है, थोड़ा सा जिसमें सब कुछ पॉइंट हो जाए। ये वाला क्वेश्चन अच्छे से समझाऊंगा। इट मीन्स डिसीजन ट्री के सारे क्वेश्चन एक जैसे हैं, सारे क्वेश्चन एक, एक क्वेश्चन मुझे समझाना है, अच्छे से समझाना है। तो सर ये जो एग्जाम में आया था दिसंबर 2018 में, खुद से कर लेना, लेकिन तब करना जब मैं डिसीजन ट्री समझा दूं, ठीक है सर। और सर इसके अलावा और क्वेश्चन आए हैं कि यस ये वाला भी क्वेश्चन है, इसको भी होमवर्क दे देता हूँ, ये भी कर लोगे आप, होमवर्क दे दिया अच्छे नंबर का क्वेश्चन, मैं एक ही क्वेश्चन करवाऊँ और अच्छे से। और मैंने क्वेश्चन नंबर 26 उठाया है जो कि आया है जून 2017 में, अच्छा क्वेश्चन है।
ठीक है जी, काम आने वाला है। सुनो, ध्यान से समझना मेरी बात को। अच्छा क्वेश्चन है, एक ही क्वेश्चन करो, अच्छा करो, ऐसा करो कि बाकी सारे क्वेश्चन हो जाए। देखा, a firm has investment proposal requiring an outlay, बोलो कितना रुपया जा रहा है? चालीस हजार। Investment proposal expected to है वो two years economic life, life कितना है? दो साल। बोले आज जाएगा चालीस हजार, आने वाले साल में, आने वाले दो साल है, सेल्वेज वैल्यू है नहीं है। बोले फर्स्ट ईयर में पॉइंट फोर प्रोबेबिलिटी है कि सी एफ ए टी आएगा पच्चीस हजार और पॉइंट सिक्स प्रोबेबिलिटी है कि सी एफ ए टी आएगा तीस हजार। मतलब आज चालीस हजार लगाएँगे तो पहले साल पच्चीस हजार भी आ सकता है और तीस हजार भी आ सकता है। ठीक है। The probability assign to cash flow after tax for second year, अगर फर्स्ट ईयर में पच्चीस हजार आता है तो सेकंड ईयर में बारह हजार, सोलह हजार और बाईस हजार आएगा। अगर फर्स्ट ईयर में तीस हजार आता है तो सेकंड ईयर में बीस हजार, पच्चीस हजार, तीस हजार आएगा। सर कहना क्या चाहते हो ये मैं समझाने की कोशिश कर सुना, आज कितना पैसा लगेगा? सर आज लगेगा चालीस हजार, पक्का? ठीक है। अब दो प्रोबेबिलिटी, पहले साल कितना कितना आएगा? सर फर्स्ट ईयर में पच्चीस हजार भी आ सकता है और तीस हजार भी आ सकता है। ये आ गया मेरा एफ ई, कौन सी ईयर की बात कर रहा हूँ? फर्स्ट ईयर की। कोई दिक्कत है क्या? कोई। और सर अगर पहले साल पच्चीस हजार आता है, अगर पहले साल कम, हमारा अनुमान है कि पहले साल ये भी आ सकता है। अच्छा प्रोबेबिलिटी क्या है सर? इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट फोर और इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट सिक्स। ये आपको बनाना ही है हर डिसीजन ट्री में। चले आगे। सर अगर पहले साल कम आया तो आने वाले दूस-, दो ही साल का तो प्रोजेक्ट है, बोले दूसरे साल भी हमारा उम्मीद नहीं है कि बहुत ज्यादा आएगा। अगर पहले साल ज्यादा आया तो यार और ज्यादा आएगा, ये अनुमान है। तो पहले साल कम आया, मान लो पच्चीस हजार आया, तो दूसरे साल बोले तीन प्रोबेबिलिटी।
कितना कितना आ सकता है? बोले बारह हजार भी आ सकता है, कैश फ्लो की बात कर रहा हूं, या फिर पच्चीस हजार भी आ सकता है, बारह हजार भी आ सकता है, पच्चीस हजार भी आ सकता है और तीस हजार भी आ सकता है। और बोले क्या क्या प्रोबेबिलिटी है? पॉइंट टू और क्या है पॉइंट थ्री और क्या है पॉइंट फाइव। मतलब सर सेकेंड ईयर का कैश फ्लो फर्स्ट ईयर के कैश फ्लो पे डिपेंड करता है, यस। अच्छा अगर तीस हजार आया तो फिर तीन कितना कितना आ सकता है? बोले फिर बीस हजार भी आ सकता है और पच्चीस हजार भी आ सकता है और तीस हजार भी। और क्या क्या प्रोबेबिलिटी है? पॉइंट फोर, पॉइंट फाइव और पॉइंट। कोई दिक्कत नहीं सर। करना क्या है, वो करना क्या है वो मैं समझा, आराम से सुन। ये सी एफ ए टी कौन से ईयर का? सेकेंड ईयर का। इसको बोलते हैं dependent cash flow. Second year का कैश फ्लो किस पे डिपेंड करता है? फर्स्ट ईयर। तो इसको बोला जाता है डिसीजन ट्री। अगर डिसीजन ट्री बनाने के लिए बोले तो ऐसे ही बनाएगा, बनाया जाएगा। इसका नाम है डिसीजन, डिसीजन ट्री। अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है? What NPV will the project yield if worst outcome is realized? क्या कहना चाहता है? कहना ये चाहता है क्या क्या हो सकता है, सोचो आउटकम। सर पहले साल पच्चीस हजार और बारह हजार आ सकता है। सर ऐसा भी हो सकता है कि पहले साल भी पच्चीस हजार आए और दूसरे साल भी पच्चीस हजार आए। ऐसा भी हो सकता है कि पहले साल पच्चीस हजार आए और दूसरे साल तीस हजार आए। इसके अलावा ऐसा भी हो सकता है कि पहले साल भी तीस हजार आए और सेकंड ईयर बीस हजार आए। कुछ भी हो सकता ना। मतलब टोटल मिलाकर कितने आउटकम्स दिख रहा है? छह दिख रहा है ना आपको, छह। सबसे बुरा आउटकम क्या दिख रहा है? सबसे बुरा जिसपे एनपीवी सबसे खराब आने वाला है सर, ये वाला कि पहले साल आए पच्चीस हजार और दूसरे साल आए बारह हजार। सबसे बुरा, सबसे बुरा तो ये दिख रहा है आपको। तो बोले इस आउटकम के हिसाब से एनपीवी क्या आएगा बताओ। आसान से, आसानी से निकाल लोगे। अगर मैं कह रहा हूं पहले साल पच्चीस हजार आएगा, दूसरे साल बारह हजार आएगा, तो मान लो यही होता है, मान लो यही होता है, तो बताओ एनपीवी क्या आएगा? वर्स्ट आउटकम बोल रहे हैं, निकल सकता है, निकाला भी होगा उन्होंने।
कहाँ निकाला इन्होंने, तो पूरा की पूरा निकाल लिया। ठीक है, मैं वर्स्ट आउटकम की बात कर रहा हूँ, ये दिख रहा वर्स्ट आउटकम। पहले साल कितना, पच्चीस हज़ार, दूसरे साल बारह हज़ार, पहले साल के फैक्टर से मल्टीप्लाई किया, दूसरे साल के फैक्टर से मल्टीप्लाई किया और उसमें से चालीस हज़ार माइनस कर दिया तो आ गया minus eight one one one. तो अगर मैं कहता हूँ इस आउटकम की बात करो तो एनपीवी आ गया negative eight one one one, ऐसा एट वन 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 कैसे आया होगा, पच्चीस हज़ार into point nine zero nine दस परसेंट है और बारह हज़ार into point eight two six four minus क्या कर दिया पच्चीस, सॉरी कितना चालीस हज़ार, तो एनपीवी आ गया। उस समय मैं प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई नहीं कर रहा हूं, मैं सीधा बोल रहा हूं कि भूल जाओ अभी प्रोबेबिलिटी को, पहले साल पच्चीस दूसरे साल बारह, तो एनपीवी कितना, NPV eight one one one. अब क्वेश्चन पूछ रहा है बताओ ये एनपीवी आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, क्या है इतना नेगेटिव एनपीवी आने की। तो याद रखना यहां हमको करना क्या है, हमको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना है। इट मीन्स पॉइंट फोर को मल्टीप्लाई करना पॉइंट टू से। वर्स्ट आउटकम प्रोबेबिलिटी का आपस में मल्टीप्लिकेशन होता है जब मुझे आ, ये प्रोबेबिलिटी निकालना होता है जॉइंट प्रोबेबिलिटी, तो point four into point two, तो ये प्रोबेबिलिटी आने, सॉरी ये एनपीवी आने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, पॉइंट जीरो एट या फिर एट परसेंट। ठीक है, ठीक है सर, ठीक ठीक है, हो जाएगा। दूसरा बेस्ट क्या है, तो बेस्ट दिख रहा है सर तीस हजार और तीस हजार, ये आने की एनपीवी क्या है कि पहले साल भी तीस हजार आएगा, दूसरे सर एनपीवी आ सकता है अगर ऐसा हुआ तो वन जीरो सेवन जीरो थ्री, और इतना एनपीवी आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, point six into point one, तो प्रोबेबिलिटी है पॉइंट जीरो सिक्स या फिर सिक्स परसेंट। ठीक है। हाँ। चौथा पूछ रहा है कि बताओ प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना है कि रिजेक्ट, तो सर अब सुनना काम के बहुत सारे तरीके, पर वही तरीका करेंगे जो सीएमए इंस्टीट्यूट। हम लोग टोटल मिलाकर छह एनपीवी निकालें, पच्चीस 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 और बारह, फिर पच्चीस और पच्चीस और पच्चीस और तीस और तीस और बीस और तीस और पच्चीस और तीस और तीस, ये वाला कैश फ्लो लेके एनपीवी निकालें। और जो भी एनपीवी आएगा टोटल मिलाकर छह एनपीवी आ जाएगा और छह प्रोबेबिलिटी होगी, और मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, एक्सपेक्टेड एनपीवी। अगर एक्सपेक्टेड एनपीवी पॉजिटिव है तो एक्सेप्ट कर लेंगे, नहीं तो रिजेक्ट कर देंगे। समझा रहा हूं, ये डिसीजन ट्री तो आपको बनाना बना। इसके बाद देखो कि क्या किया है।
उसने मिला टोटल मिलाकर यहाँ पहले 25 12 लिया, फिर 25 16 लिया, फिर 25 25 लिया, फिर 30 20 लिया, 30 25 लिया और 25 30 लिया, और उस हिसाब से उसने एनपीवी निकाला है। और टोटल मिलाकर हमारे पास जो एनपीवी है वो कितनी आगे, 1 2 3 4 5 6, 6 एनपीवी, ठीक है। और ये एनपीवी को उसने जॉइंट प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया और जॉइंट प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया तो ये आंसर आ गया। इसको उसने नाम दिया एक्सपेक्टेड। अब बोल रहा कि अब पूछो, पहले नंबर पे डिसीजन ट्री मांगा था, निकाल लिया। बोले अब पूछिए अब क्या मांग रहे हैं। अब वो बोल रहा है कि बताइए वर्स्ट आउटकम पर कितना एनपीवी आएगा। तो वर्स्ट आउटकम दिख रहा है आपको, वर्स्ट आउटकम मतलब 25 और 12 दिख रहा, माइनस एट वन वन थ्री, वही निकाला है उसने eight one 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 negative. और इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है, 8%। तो बोले बेस्ट आउटकम पर एनपीवी कितना है, तो बेस्ट आउटकम कितना दिख रहा है, वही तीस तीस, तीस हजार, तीस हजार, उसकी एनपीवी है 10703 और इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है, 0.06, मतलब 6%। और पूछ रहा है कि प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करे कि रिजेक्ट, तो ये है और ये पॉजिटिव है एक्सपेक्टेड एनपीवी, तो हमें एक्सेप्ट कर लेना। एग्जाम में और क्या पूछ सकता है, क्या पूछा हुआ है सुन लो। एग्जाम में ये पूछा था कि नेगेटिव एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, नेगेटिव, तो नेगेटिव बोलो कितने बार आया सर, यहाँ भी नेगेटिव यहाँ भी नेगेटिव, दो बार नेगेटिव आया, तो नेगेटिव आने की प्रोबेबिलिटी कितनी, इन दोनों का मल्टीप्लाई मत करना, जोड़ देना, क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी किस बात की, नेगेटिव एनपीवी, ऐसा पूछ सकता है किसी क्वेश्चन में पूछा है, तो दोनों को जोड़ दोगे तो कितना जाएगा, 0.20, सिंपल, ठीक है ना। एक तो ये पूछा नेगेटिव एनपीवी आने की टोटल प्रोबेबिलिटी कितनी है, 0.20। एक ये पूछा मोस्ट लाइकली एनपीवी की क्या प्रोबेबिलिटी, मोस्ट लाइकली बोलेगा तो यहाँ देखना कि सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी कहाँ दिखाई दे रहा सर, ये वाला 0.3, तो मोस्ट लाइकली एनपीवी है 6716। मोस्ट लाइकली बोलेगा तो जिसमें प्रोबेबिलिटी ज्यादा होगी उसकी बात करो, ठीक। बस यही था डिसीजन ट्री। अ, इसी में एक होता है हिलर मॉडल, वो मुझे आपको करवाना है, हिलर मॉडल।
ठीक है सर। तो क्वेश्चन नंबर 27 में याद रखना भाई, डिसीजन ट्री पे काम कर लेना, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है डिसीजन ट्री। और यही क्वेश्चन रिपीट है, सब कुछ वही होगा। 5 लाख ये, ये आराम से कर लोगे, ये वन नहीं है इसमें, इसके बाद तो आराम से कर लोगे, ठीक है। होमवर्क ये भी हो जाएगा, होमवर्क देखो मोस्ट लाइकली एनपीवी मैंने डिस्कस कर चुका, हर चीज़ें मुझे मालूम है क्या क्या हो सकता है, मैंने डिस्कशन कर चुका हूँ। ये है हिलर, हिलौर नहीं हिलर मॉडल है, इसको ठीक कर लेना, हिलर मॉडल है। खैर हमें नाम से क्या लेना है यार, क्वेश्चन है मान लो हिलर मॉडल करके टॉपिक है, पर मैं नाम पर नहीं जा रहा, मान लो कि क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को कैसे करना है बस ये समझाने की कोशिश करो। इंडिपेंडेंट कैश फ्लो वाला क्वेश्चन है, हिलर मॉडल है एक्चुअल में, CMA Final में पढ़ाया जाता है क्योंकि CMA Final में बड़े सारे पढ़ाया जाता था, क्योंकि CMA Final में बड़े सारे क्वेश्चन, आपको थोड़ा बहुत डिस्कशन कर, इसी क्वेश्चन के थ्रू कोशिश करूँगा डिस्कशन कर, इसी क्वेश्चन के। The following information given in respect of two project X और Y। पहले साल के कैश फ्लो का दूसरे साल के कैश फ्लो से कोई लेना देना नहीं, मतलब इंडिपेंडेंट कैश फ्लो ऐसा समझ लो। पिछले क्वेश्चन में क्या हो रहा था, डिपेंडेंट था, अभी क्या है इंडिपेंडेंट। पहले साल का कैश फ्लो कितना आ सकता, कितना आ सकता, दूसरे साल का कैश फ्लो कितना आ सकता है, इतना आ सकता है, और तीसरे साल का कैश फ्लो, तो एक्सपेक्टेड कैश फ्लो पहले साल का कैश, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो दूसरे साल का और तीसरे साल का निकाल सकते हो, जैसे प्रोजेक्ट एक्स का, प्रोजेक्ट वाई का। और risk free rate, risk free discounting rate दे रखा 10%। रिस्क फ्री हमारे काम का नहीं है। रिस्क फ्री कब काम आता है, जब हम सर्टिनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच करते हैं, पर पता नहीं, देखते हैं। और रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट ये हमारे काम का 14.1, क्योंकि एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकलेगा। एज्यूम कैश फ्लो और इंडिपेंडेंट फ्रॉम, वो तो ठीक है, वो तो हम समझ ही गए थे इंडिपेंडेंट है। It is given that standard deviation annual दे रखा है एक्स का, पहले साल का स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा है 490 और सेकेंड ईयर का स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा है 916.50 और तीसरे साल का स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा है 400। इसी से मैं समझाने की कोशिश करूँ।
फर्स्ट नंबर पे क्या मांग रहा है? एनपीवी निकालना है for both the project based on which would you choose X NPV. तो पहले साल का कैश फ्लो निकाल सकते हो, दूसरे साल का कैश फ्लो निकाल सकते हो, तीसरे साल का कैश फ्लो निकाल सकते हो। कुछ करना नहीं है। अगर पहले साल का कैश फ्लो निकालूं तो दो हज़ार into point four M plus तीन हज़ार into point six M plus M R C. पहले साल का कैश फ्लो है छब्बीस सौ। एक्स की बात कर रहा हूँ, वाई का तो आप कर लोगे। चार हज़ार into point three M plus, ये भगवान कितना था यार, चलो जो भी होगा वो निकाल लोगे। मैं अगर क्वेश्चन पूछूं तो पहला साल का कैश फ्लो है छब्बीस सौ, दूसरे साल का भी छब्बीस सौ और तीसरे साल का भी है छब्बीस। और इसको डिस्काउंटिंग किससे कर दिया भाई? दस परसेंट से डिस्काउंटिंग किया, रिस्क फ्री रेट से। अच्छा ठीक ठीक ठीक, सॉरी सॉरी सॉरी, मेरी बात समझ, सुनो सुनो सुनो, काम की चीज़ है, काम की चीज़। क्योंकि रिस्क हमको अलग से वैल्यूएशन करना है, रिस्क का काम अलग से करना है। सुनना ध्यान से, मैं जो बोलना चाहता हूँ बहुत गहरा कॉन्सेप्ट है, यहाँ समझाना मुश्किल है, पर समझने की कोशिश करना। क्योंकि ये कैश फ्लो दिया, नो डाउट इसमें रिस्क है, हाँ है सर, पर अभी कह रहा है कि हम रिस्क को अलग रख रहे हैं और ये जो कैश फ्लो इसको अलग रख रहा है। कैश फ्लो को मान के चलो कि ये रिस्क फ्री है और रिस्क के लिए हम स्टैंडर्ड डेविएशन है उसका काम हम अलग से करेंगे, ये बात बोली जा रही है। It means बोले हम यहाँ डिस्काउंटिंग रेट इसको हम दस परसेंट से डिस्काउंटिंग करेंगे और रिस्क का इवेल्युएशन अलग से करेंगे और इसके लिए हम स्टैंडर्ड डेविएशन वाला काम, ठीक है। इसलिए उसने क्योंकि स्टैंडर्ड डेविएशन अलग से दिया है, it means इस रिस्क का इवेल्युएशन अलग से किया जाएगा और कैश फ्लो का इवेल्युएशन अलग से किया जाएगा, ठीक है। इसलिए डिस्काउंटिंग रेट कौन सा यूज किया उन्होंने, टेन परसेंट। एक हिलर्स मॉडल होता है, एक होता है हर्ट्स मॉडल। खैर अभी हमें भारी भारी नाम लूंगा, रिवीजन चल रहा है उसमें और कौन आपको ज्यादा क्वेश्चन नहीं है इसलिए इसलिए दस परसेंट से डिस्काउंटिंग किया, ठीक है। अगर स्टैंडर्ड डेविएशन बीच में नहीं होता तो हंड्रेड परसेंट इसको आर ए डी आर से डिस्काउंटिंग होता। दस परसेंट से डिस्काउंटिंग किया तो ये आ गया ये और ये आ गया एनपीवी। ऐसे इसका भी हमने इस तरह से काम किया और ये आ गया एनपीवी। दोनों का क्या एनपीवी बराबर है तो यहाँ कहना मुश्किल है। क्या अभी मैंने रिस्क का एडजस्ट किया? नहीं किया, मैंने तो रिस्क फ्री रेट लिया, अभी रिस्क का एडजस्ट नहीं किया। अब हम रिस्क को यूज करें। अब ध्यान से समझना, ये वाली बात समझ में नहीं आती बच्चों को, ये समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक से समझ। तो प्रोजेक्ट एक्स का पहले साल का स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है भाई? एनुअल स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा चार सौ नब्बे।
और दूसरे साल का स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है? 916.50 और तीसरे साल का स्टैंडर्ड डेविएशन कितना? अब मैं इन स्टैंडर्ड डेविएशन की प्रेजेंट वैल्यू निकालूंगा, रिस्क का अलग से प्रेजेंट वैल्यू, प्रेजेंट वैल्यू निकाल। अब देखो कैसे करूंगा, डिस्काउंटिंग कितने से करना है, 10%। अब देखो मैं कैसे करूँ, ध्यान से देखोगे बेटे। बोलो पहले साल का स्टैंडर्ड डेविएशन है 490, प्रेजेंट वैल्यू निकालना है तो 1.10 और आपका पावर 1। दूसरे साल का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है तो सर 916.50 डिवाइडेड बाय 1.10 पावर 2 प्लस 400 डिवाइडेड बाय 1.10 पावर 3। ऐसे तो निकाला जाता प्रेजेंट, प्रेजेंट वैल्यू। हाँ बोलिए, पर दिक्कत क्या है, मैं प्रेजेंट वैल्यू ऑफ रिस्क निकाल रहा हूँ। दिक्कत क्या है सर? दिक्कत यह है कि रिस्क को ना वेरिएंस में निकाला जाता है। पोर्टफोलियो क्या है, वेरिएंस का मतलब इसको स्क्वायर करना पड़ेगा और इसको भी स्क्वायर करना हो और इसको भी स्क्वायर, वेरिएंस में हमको काम करना हो इसलिए स्क्वायर करना हो। तो स्क्वायर की वजह से हुआ क्या सर, स्क्वायर की वजह से हुआ ये कि 490 तो स्क्वायर हो गया, पर ये 1.10 भी स्क्वायर हो गया, 1 से मल्टीप्लाई, और 916.50 तो स्क्वायर हो गया, पर दो इंटू टू ये 1.10 पावर क्या हो गया 4, और 400 तो स्क्वायर हो गया, कोई दिक्कत की बात नहीं, और 3 इंटू टी तो ये 1.10 पावर क्या हो गया 6। ठीक, मैंने कहा ना मैं बहुत ज़्यादा रिसर्च नहीं करवा सकता रिवीजन में, बस रफली नॉलेज दूंगा कि ऐसे क्यों। अब काम कर सकते हैं कि यस, 490 इंटू इक्वल टू, तो सर ये आ गए 240100। अब इसको डिवाइड ना करके ऐसे कर सकता हूँ, फैक्टर 1 डिवाइड 1.10 दो बार इक्वल टू, तो सर ये आ गया 0.826 प्लस 916.50 इंटू इक्वल टू, तो सर ये आ गया 83997 2.25 और 1 डिवाइड 1.10 एक दो वन डिवाइड 1.10 एक दो तीन चार, तो सर ये आ गया 0.683। अब ये वाला काम कर लेते हैं, तो 400 इंटू इक्वल टू 400 इंटू इक्वल टू, तो ये आ गया 1,60,000। अब इसको कैसे करेंगे सर, 1 डिवाइड 1.10 एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये आ गया 0.564।
और इसका टोटल कर देंगे, वही किया है, चार सौ नब्बे, नौ सौ सोलह, चार सौ स्क्वायर किया, फैक्टर में से बाद में multi point eight two six, ये दिख रहा है, आंसर आ जाएगा पक्का पक्का आंसर कितना आ जाएगा, यही आ जाएगा। एक बार करके देखिए, क्या मेरे ख्याल से ये आंसर चाहिए मुझे, eight six one four two three, दो सौ चालीस एक सौ into point eight two six M plus eight three nine nine seven two point two five into point six eight three M plus एक लाख साठ हज़ार into point five six four M plus M R. गड़बड़ हो गया, देख लेना आप कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक होगा तो। मेरी बात समझो, ये जो इसको फैक्टर से मल्टीप्लाई करोगे और टोटल मारोगे तो ये आ जाएगा। नहीं, ये, आ, स्टैंडर्ड डेविएशन और प्रेजेंट और उसका स्क्वायर रूट कर देना, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आंसर आ जाएगा आपका, मुझे पूरी उम्मीद। इस कैलकुलेशन मिस्टेक दो सौ चालीस one double zero into point eight two six, ठीक, eight three nine nine seven two point three into point six eight two और one lakh sixty thousand two point point five six four one nine one nine eight eight nine. क्या इन्होंने ये जो लाया है कहीं इससे तो मल्टीप्लाई नहीं कर दिया वापस? दो सौ चालीस एक सौ into point nine zero nine two point दो सौ चालीस वन हंड्रेड इंटू, हाँ ठीक है, कहीं मुझसे कैलकुलेशन में मिस्टेक हो रही है, इस ये कोई मतलब का नहीं है भाई, इसके चक्कर में मत पड़ना। आप दो सौ चालीस एक सौ को मल्टीप्लाई किससे करना, पॉइंट एट टू सिक्स से ही करना। एट थ्री इसको मल्टीप्लाई किससे करना, इसको इसी से करना। ये फैक्टर के चक्कर में मतलब वो ऑलरेडी यहाँ हो गया, मैंने लॉजिक समझा चुका हूँ। तो ये आएगा इसका, क्योंकि ये वेरिएंस है तो स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लेंगे तो ये आ गया। अब फिर उन्होंने क्या किया, बोले एक्सपेक्टेड कैश इनफ्लो कितना है, सिक्स फोर सिक्स थ्री, और ये जो स्टैंडर्ड डेविएशन है वो किसमें है, तो बोले एनुअल कैश इनफ्लो में ही स्टैंडर्ड डेविएशन है, स्टैंडर्ड डेविएशन भी कैश इनफ्लो का है। तो बोले अब एक काम करो, क्योंकि दोनों में एक जैसा है, वैसे तो डेविएशन के हिसाब से सुनना, सुनोगे बच्चों, सुनोगे सुनोगे सुनोगे, अच्छा है, एक ही क्वेश्चन है, थोड़ा सा अच्छा। अगर मैं डेविएशन के हिसाब से देखूं तो इसमें डेविएशन है 928 और इसमें डेविएशन है 840। तो डेविएशन के हिसाब से देखूं तो प्रोजेक्ट बी में कम डेविएशन है, पर यार कैश इनफ्लो तो दोनों में अलग अलग है ना। इसमें कैश इनफ्लो है 5463, इसमें कैश इनफ्लो है 6463। मैं कैश इनफ्लो से ही क्यों डिवाइड करने का सोच रहा हूं, बस आप समझने की कोशिश करना। ये जो डेवी ये जो दे रखा ना डेविएशन, वो कैश इनफ्लो में दे रखा, कैश इनफ्लो में दे रखा, इसलिए मुझे कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकालने के लिए standard deviation divided by X bar करना पड़ता है। स्टैंडर्ड डेविएशन किसका है? कैश इनफ्लो का, ये दिया हुआ 928.129, 928.12। जब एक्स बार करूंगा तो एनपीवी को एक्स बार नहीं लूंगा, मुझे कैश इनफ्लो को ही एक्स बार लेना पड़ेगा, 6463। तो जो आएगा ये आ गया मेरा कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। और किसमें कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन कम है? प्रोजेक्ट एक्स, तो प्रोजेक्ट एक्स कर लेना। This is Healer model. Sir नाम कहाँ है? हीलर मॉडल। नाम हो चाहे ना हो, अगर स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल कर दे दिया है 3 साल का अलग अलग, तो फिर आपको वही यूज करना पड़ेगा जो मैंने आपको समझाया, ये वाला तरीका। ठीक है, कर लोगे जी? हाँ सर, मेरे ख्याल से बस इतना ही था। इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे सेंसिटिविटी एनालिसिस। 2 मिनट का ब्रेक ले रहा हूँ, सेंसिटिविटी एनालिसिस स्टार्ट करेंगे। मेरे ख्याल से अब सेंसिटिविटी एनालिसिस बचा हुआ है और इन्फ्लेशन एंड कैपिटल बजटिंग बचा और कैपिटल राशनिंग बचा, खत्म। ठीक है, जो मेन टॉपिक थे वो हमारे हो चुके हैं। अब ऐसे क्वेश्चन, ऐसी चीजें बची है जिसके एक एक दो दो क्वेश्चन आए हुए एग्जाम, तो वो जल्दी हो जाएगा। ठीक है, 2 मिनट का ब्रेक। चलो जी, अगला topic <clears throat> sensitivity analysis. Sensitivity analysis में होता क्या, वैसे तो दो टॉपिक, एक होता है सिनारियो एनालिसिस, एक होता है सेंसिटिविटी एनालिसिस। समझना क्या है एक्चुअल में सेंसिटिव सेंसिटिविटी एनालिसिस है क्या, समझाने की कोशिश करता हूं, आराम से सुनना। मान लो किसी प्रोजेक्ट का कॉस्ट है 1 लाख रुपए, प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे हैं और हम ये कह रहे हैं कि यार लाइफ कितनी है इसकी, लाइफ है 4 साल।
और सर चार साल में काम क्या करोगे? प्रोडक्ट बनाएंगे और प्रोडक्ट बनाकर प्रोडक्ट बेचेंगे। तो चार साल में कितना यूनिट्स बेचोगे? तो मैंने वो भी निकाल लिया। चार साल में मेरा हो सकता है कि यार शुरू में हम पचास हज़ार यूनिट्स बेचे, यूनिट्स निकाल रहा हूँ यूनिट्स, और हो सकता है कि पचास पचास हज़ार यूनिट्स बेचेंगे, पचास पचास हज़ार मन से ले लिया, पचास पचास। आराम से सुनना, पहले कॉन्सेप्ट समझ लेना, फिर दिक्कत नहीं होगी। तो सर कितने कितने का बेचेंगे सेलिंग प्राइस? सेलिंग प्राइस ऐसा है कि पच्चीस पच्चीस रुपए का बेचेंगे, सेलिंग प्राइस है पच्चीस रुपए, ठीक है। सर वेरिएबल कॉस्ट में मटेरियल वगैरह भी लग सकता है, हाँ। तो वेरिएबल कॉस्ट कितना है? मैं कहता हूँ चलो वेरिएबल कॉस्ट एक एक यूनिट पे पाँच पाँच रुपए, ठीक है, हाँ। और डिस्काउंटिंग रेट कितना सर? डिस्काउंटिंग रेट ले लेते हैं दस परसेंट, और टैक्स का रेट वगैरह सब कुछ करके मैंने कहा यार पैसा आज लग रहा है कितना रुपए? एक लाख। हाँ बोलो, हाँ। और एक लाख रुपए लगाते हैं तो हम बिजनेस करेंगे, मशीनरी में एक लाख रुपए लगाया बिजनेस करेंगे, बिजनेस करेंगे तो हर साल पचास पचास हजार यूनिट्स बनाकर बेचेंगे, कितने में बेचेंगे उसमें से खर्चे माइनस करेंगे, डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे, सीएफएटी निकालेंगे, सीएफएटी को डिस्काउंटिंग करेंगे, और ये सब कुछ करने के बाद हमारा एनपीवी आ गया पॉजिटिव। कितना रुपए आ गया एनपीवी? बीस हजार रुपए पॉजिटिव। सब मन से लिख रहा हूं। क्या प्रोजेक्ट एक्सेप्ट कर लेना चाहिए? यस, प्रोजेक्ट एक्सेप्ट कर लेना चाहिए क्योंकि एनपीवी पॉजिटिव है। पर कहानी अभी खत्म नहीं हुई, अब कहानी स्टार्ट हुई। अगर प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए यहां तक ठीक है, लेकिन अब दिक्कत यह है कि भाई बड़ा काम करने जा रहे हो, पैसा लगाने जा रहे हो, तो एक बार और सोच लो। बोले अब क्या सोचे? बोले ये सोचो, थोड़ा सा और सर्वे करो मार्केट में, आप जो अनुमान लगा रहे हो ये अगर गड़बड़ हो गया तो आप तो बर्बाद हो जाओगे। तो बोले थोड़ा रुक जाओ, इतना सारा पैसा लगा रहे हो, थोड़ा सा रुक जाओ। बोले ठीक है, क्या करना क्या ये बताओ। बोले कितना यूनिट्स बिक रहा है? बोले पचास हजार, पचास हजार यूनिट्स बिक जाएगा, हमको ऐसी उम्मीद है। बोले बुरा सोच के देखो। मैंने कहा क्यों? बोले सोच के तो देखो, बुरा बुरा सोचने में क्या दिक्कत। बोले ठीक है, कैसे सोचना है बताओ। अगर पचास हजार यूनिट्स ना बिके, दस परसेंट कम बिके, it means हर साल अगर फोर्टी फाइव थाउजेंड यूनिट्स ही बिके, पैंतालीस हजार यूनिट्स ही बिके, हो सकता है ना यार, हो सकता है। तो एनपीवी में फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? पड़ेगा सर। एनपीवी कम आएगा कि ज्यादा आएगा? कम आएगा सर। और मान लो एनपीवी आ गया पांच हजार, हमने जो यूनिट्स है हमने उसको 10% से डाउन करवाया, 10% से कम किया तो एनपीवी भी तो कम हो गया। परसेंटेज निकाल सकते हो कि कितने परसेंट से कम हो गया? सर 20,000 पहले एनपीवी था, अब हुआ 5,000 डिवाइडेड बाय पहले कितना था 20,000 इंटू हंड्रेड, तो 15,000 डिवाइडेड बाय 20,000 इंटू हंड्रेड, तो 75% से एनपीवी डाउन हो गया। इसका मतलब सर हमने यूनिट्स में 10% बुरा बुरा सोचना, बुरा बुरा, अगर 10% से यूनिट्स कम होगा तो एनपीवी पे फर्क पड़ेगा 75% से, एनपीवी भी गिरेगा 75% से। एक समय पे एक फैक्टर चेंज करना, ठीक है, ये हो गया। किस प्रोडक्ट यूनिट्स के चेंज होने से एनपी, यूनिट्स के डाउन होने से एनपीवी भी डाउन होता है कितने परसेंट से? 75% से। अब हमने कहा अब एक काम करते हैं, सेलिंग प्राइस कितना है 25 रुपए, चलो इसको भी बुरा सोचते हैं। बुरा क्या सोचेंगे, अगर आपका जो प्रोडक्ट है वो 25 रुपए में नहीं बिक पाया, कम में बिका तो, और कितना परसेंट डाउन कर दिया, बाईस रुपए पचास पैसे, तो क्या एनपीवी में बढ़ेगा कि कम होगा? सर कम होगा, और एनपीवी 20,000 से कम हुआ, और एनपीवी में कितने परसेंटेज का फर्क पड़ा, 50% का फर्क पड़ा। तो अब सोचना, अब, अब इंपॉर्टेंट है, प्रोडक्शन सेल्स के 10% के चेंज होने से, सेल्स के 10% के गिरने से एनपीवी गिरता है 75%, जबकि सेलिंग प्राइस के कम होने से एनपीवी गिरता है 50%। तो बताओ कौन सा डेंजर फैक्टर, दोनों में 10% का ही चेंज करवा रहा है, कौन सा ज्यादा डेंजर दिख रहा है? सर यहाँ एनपीवी जबरदस्त तर-, तरीके से गिर रहा है, 75% एनपीवी डाउन हो रहा है, सेलिंग प्राइस से भी डाउन हो रहा है, सेलिंग प्राइस के कम होने से भी एनपीवी कम हो रहा है, लेकिन 75% से नहीं हो रहा है, 50% से हो रहा है। कौन सा डेंजर दिख रहा है? यूनिट्स। ये डेंजर है सर, क्या करो सर, और भी देख लेते ना। हाँ चलो वेरिएबल कॉस्ट, बुरा सोचते हैं, बुरा हो सकता है हाँ सर, वेरिएबल कॉस्ट का बुरा क्या हो सकता सर? बढ़ गया तो, मटेरियल का प्राइस बढ़ गया तो, हाँ तो ये बढ़ सकता है। मान लो ये 10% बढ़ गया तो एनपीवी क्या होगा, गिरेगा। और कितने परसेंट से गिरा? बोले 30% से गिरा एनपीवी। सब मन से लिख रहा हूं, तीन फैक्टर निकाला, एक समय पे एक फैक्टर में चेंज करना है। पहले किसमें चेंज किया? यूनिट्स में। फिर किसमें चेंज किया? आ, सर सेलिंग प्राइस में। फिर किसमें चेंज किया? वेरिएबल कॉस्ट में। किसमें? 10% का तीनों में चेंज किया। किसमें एनपीवी जबरदस्त ढंग से गिर रहा है? सर जबरदस्त ढंग से गिर रहा है सेलिंग सेलिंग यूनिट्स के चेंज होने से। It means अब अपनी टीम को पहुंचाइए और सर्वे करवाइए मार्केट में। इसके बाद कि जो माल बिकेगा वो पचास हजार पक्का बिक जाएगा ना, क्योंकि इसमें चेंज होगा ना थोड़ा सा तो एनपीवी ढंग से गिरेगा। तो ये हमारे लिए क्रिटिकल फैक्टर है। ऐसे बहुत सारे फैक्टर है प्रोजेक्ट के, जितने भी वेरिएबल्स है, जितने भी फैक्टर्स है, उसमें अपोजिट डायरेक्शन में चेंज करेंगे, अनफेवरेबल डायरेक्शन में चेंज करेंगे। फेवरेबल, अनफेवरेबल। अनफेवरेबल मतलब लाइफ कितना है, चार साल, भगवान ना करे मशीन चार साल ना चले, तीन ही साल चले तो। और सोचते हैं कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना है, दस परसेंट, मतलब लोगों से पैसा कितने में मिल जाएगा, आपको क्या उम्मीद है दस परसेंट, भगवान ना करे कि दस परसेंट में ना मिले, ग्यारह परसेंट मिले तो एनपीवी में चेंज होगा। बस ये निकालना, हर एक समय पे एक एक फैक्टर चेंज करना। तो सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी मतलब दिख रहा है, सेंसिटिविटी मतलब, अ, बीटा। हाँ सर ये शब्द सही बोले, बीटा मतलब सर यूनिट्स के चेंज होने से, यूनिट्स के गिरने से एनपीवी भी गिरता है, तो टाइम्स में बता सकते हो कि कितना टाइम्स, that's it. ठीक है जी, हाँ बोलिए। तो ये है सेंसिटिविटी एनालिसिस। ये कब किया जाता है? पहले आपने प्रोजेक्ट, अ, देखा, एनपीवी निकाला, एनपीवी निकालने के बाद सीधा एक्सेप्ट मत कर लेना, पैसा मत लगा देना, उसके बाद फर्दर रिसर्च करना है। It means उसके बाद हमें सेंसिटिविटी एनालिसिस करके हमें फिर रिसर्च करवा के क्रिटिकल, पहले क्रिटिकल फैक्टर ढूंढ लेना, कौन सा क्रिटिकल फैक्टर है, उसके बाद फिर रिसर्च करवाना और पता करवाना कि उस क्रिटिकल फैक्टर की क्या स्थिति है। This is sensitivity analysis. और उसके बाद आप सेटिस्फाई हो जाते हो तो फिर प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कीजिए। ठीक है, पहले पढ़ लें। सेंसिटिविटी एनालिसिस में analysis of various factors of project life, project, uh, क्या-क्या हो सकता है, cost of project, cost of project कितना दिख रहा है, पैसा सर हम प्रोजेक्ट में लगाने वाले हैं एक लाख रुपए, अभी लगाया नहीं लगाने वाले, बहुत कुछ लगता है प्रोजेक्ट में, टाइम भी लगता है। भगवान ना करे अगर कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, जो प्रोजेक्ट का कॉस्ट है वो बढ़ गया तो, अच्छा लाइफ ऑफ प्रोजेक्ट कहीं कम हो गई तो, सेलिंग प्राइस कहीं कम हो गई तो, अपो unfavourable cost of product, product का कॉस्ट, प्रोडक्ट का वेरिएबल कॉस्ट वगैरह बढ़ गया तो, कॉस्ट ऑफ कैपिटल कहीं बढ़ गया तो, अनफेवरेबल डायरेक्शन में सोचना। It is also called what if analysis. In sensitivity analysis we change each factor in unfavourable direction keeping other factor constant, मतलब बाकी सारे फैक्टर आपको कांस्टेंट रखना है। To find out critical factor so that further research may carry out about such factor before accepting the project. ठीक है, सिंपल है।
सेंसिटिविटी एनालिसिस के दो अप्रोचेस हैं, वो दोनों अप्रोच सीखना जरूरी है। ठीक, एग्जाम्पल से सीखते हैं। इस एग्जाम्पल को कर लोगे तो टेंशन ही खत्म हो जाए। बहुत अच्छा एग्जाम्पल है और यही क्वेश्चन भी है आपको, तो इसको करना है अच्छे से। ठीक है, एक बार रीड करें। तो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट एक लाख बीस हजार, हर साल आएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड, लाइफ कितनी है चार साल, कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना है दस परसेंट। सबसे पहला काम है कि हम प्यार से एनपीवी निकालेंगे। तो एनपीवी दस परसेंट के रेट से एक लाख बीस हजार माइनस किया तो एनपीवी आ गया बाईस हजार छः सौ पाँच। ठीक ठीक है, अब हम करने जा रहे हैं सेंसिटिविटी एनालिसिस और हर एक फैक्टर को चेंज करना है दस परसेंट से। एग्जाम्पल है, क्वेश्चन में लिखा हुआ था कि हर एक फैक्टर को दस परसेंट से चेंज करना, पर मैं कह रहा हूं कि चलो ये भी एक फैक्टर है, ये भी एक फैक्टर, ये भी एक फैक्टर, ये भी फैक्टर, दस परसेंट से चेंज करते अनफेवरेबल डायरेक्शन में। तो ये देखना है कि ये जो एनपीवी आपने निकाला है इस पे कोई फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। ठीक है, सबसे पहले स्टार्ट कहां से करें? कॉस्ट ऑफ। भगवान जो अनुमान लगा रहे हो कि हमें प्रोजेक्ट में एक लाख बीस हजार लगेगा, भगवान ना करे अगर वो दस परसेंट से बढ़ जाए तो क्या एनपीवी में फर्क पड़ेगा? यस, तो चलो निकालते हैं एनपीवी। तो हर साल का ये आ रहा है फोर्टी फाइव थाउजेंड, बस प्रोजेक्ट का कॉस्ट मैं कितने परसेंट से बढ़ा रहा हूं? दस परसेंट से बढ़ा दिया, तो टोटल मिलाकर एनपीवी कितना आ गया? दस हजार छह सौ पाँच। तो पहले एनपीवी था बाईस हजार छह सौ पाँच, अब हो गया दस हजार छह सौ पाँच। तो बताओ एनपीवी गिरा और कितने परसेंट से गिर गया? Fifty three point zero nine percent. ठीक, सिंपल। हर एक फैक्टर को चेंज करना है और ये देखना है कि एनपीवी गिरेगा तो कितने परसेंटेज से गिरेगा। दूसरा कैश फ्लो, हर साल पैसा आएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड, हर साल पैसा आएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड। भगवान ना करे कहीं ये पैसा कम आया तो कितना, दस परसेंट से डाउन कर दो, फोर्टी फाइव थाउजेंड माइनस दस परसेंट, चालीस हजार पाँच सौ। तो अब चालीस हजार पाँच सौ प्रोजेक्ट के कॉस्ट में अब चेंज मत करना, वो पहले था वैसे ही रहने देना। तो चालीस हजार पाँच सौ को ये फैक्टर एक लाख बीस हजार, तो एनपीवी आ गया एट थ्री फोर फाइव। तो एट थ्री फोर फाइव के हिसाब से बोलो एनपीवी कितने से डाउन हो गया? एनपीवी तो कम हो गया और कितने से डाउन हो गया? Sixty three point zero.
मतलब एनुअल कैश फ्लो के चेंज करने से, अगर एनुअल कैश सीएफएटी कम होता तो एनपीवी भी गिरता और कितने परसेंट से? 63 परसेंट से। प्रोजेक्ट का कॉस्ट बढ़ता है तो भी एनपीवी गिरता और कितने परसेंट से? 53 परसेंट से। इन दोनों में से कौन सा ज्यादा खतरनाक दिख रहा है? मतलब जिसको छूने से एनपीवी बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट होता है सर, वो वाला कौन सा? ये वाला सीएफएटी। ठीक है, अभी दो फैक्टर उठाया सर, तीसरा फैक्टर क्या कर रहे हैं? कॉस्ट ऑफ कैपिटल। अभी कितना परसेंट है? दस percent. Sir cost of capital बढ़ गया तो एनपीवी डाउन हो जाएगा, ग्यारह परसेंट ले लेते हैं, दस दस परसेंट से सब बढ़ा रहे हैं, तो ठीक है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना किया? ग्यारह परसेंट। एनपीवी निकाला, एनपीवी आ गया ये, एनपीवी भी डाउन हो गया, परसेंटेज निकाला तो फिर एनपीवी डाउन हो गया कितने से? 11.9। तो कौन सा सब लाइफ भी निकाल सकते हैं, पर लाइफ के विषय में नहीं, तीन फैक्टर के विषय में मैंने बात किया। तो सर कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट के बढ़ने से एनपीवी डाउन हो रहा है कितने परसेंट से? 63। सीएफएटी के कम होने से एनपीवी डाउन हो रहा है 63, वो 53 था, और ये कितना आ गया? 11। तो क्रिटिकल फैक्टर मोस्ट खतरनाक चीज कौन सा है सर? ये वाला है, और इसको क्या बोला जाता है? ये है एनुअल कैश इनफ्लो। ये एक अप्रोच है, मतलब सर हर एक फैक्टर में अनफेवरेबल डायरेक्शन में चेंज करना है, कुछ परसेंटेज दिया रहेगा उस परसेंटेज को लेकर। और भी एक तरीका है, और वो जो तरीका है वो आपके एग्जाम में आता है, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरा अप्रोच सुनना बेटे, दूसरा अप्रोच अच्छा है, ध्यान से सुनोगे दिक्कत नहीं। दूसरा अप्रोच है, मैंने एनपीवी निकाला, एनपीवी तो निकालना ही है, कितना निकाला? बाईस हजार छह सौ पाँच। ध्यान से सुनना पड़ेगा ये बात। और मैं कहता हूं यार चलो इसका सेंसिटिविटी निकाल लेता हूं, मतलब मैं ये कह रहा हूं कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में सेंसिटिविटी निकालना है। अब सुनना, अब, अब, अब सुनोगे ध्यान से मैं जो बोल रहा हूं। मैं ये बोल रहा हूं भगवान अगर जितना सोचा है उससे ज्यादा पैसा लगा तो मैं खत्म, तो भी कोई दिक्कत नहीं। अगर एक लाख तीस हजार रुपए भी लगता है ना तो भी कोई दिक्कत नहीं, तो भी एनपीवी पॉजिटिव आएगा सर, ठीक है। मैक्सिमम, मैक्सिमम कहां तक मैं सहन कर सकता हूं, this is most important. Maximum एक लाख बीस हजार चलेगा, एक तीस भी चलेगा, एक पैंतीस भी चलेगा, तो भी एनपीवी पॉजिटिव है। मैं कहां तक अगर महंगा होगा तो भी मैं खरीद, कित, कित, कितने रुपए तक मैं एक्सेप्ट कर सकता हूं, this is most important.
प्रोजेक्ट का कॉस्ट अभी कितना, एक बीस, एक बीस से बढ़ेगा तो दिक्कत तो है, पर दिक्कत है तो भी चल जाएगा। तो कहां तक चल जाएगा भाई? एनपीवी जीरो तक चलेगा। पर अगर एनपीवी नेगेटिव आ गया तो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा। It means मैं कहना चाहता हूं, क्या इससे ज्यादा लगेगा तो भी क्या हम प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर लेंगे? यस, कर लेंगे। कितने रुपए तक एक्सेप्ट कर लेंगे? It means cost of project हम इतना लिखे कि एनपीवी जीरो आ जाए, नेगेटिव हो तो नहीं चलेगा, एनपीवी जीरो तक चल जाएगा। क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं? ये कहने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या होना चाहिए कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट की एनपीवी जीरो आए तो भी चलेगा। मतलब सर एक्स ले लोगे इसको? यस। अब सुनना, <clears throat> दूसरी अप्रोच है, अप्रोच नंबर टू। मुझे सबसे पहले सेंसिटिविटी निकालना है इनिशियल प्रोजेक्ट कॉस्ट पे, और मैंने कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट को माना एक्स, एनपीवी क्या रखना मुझे जीरो, तो मैंने निकाला one four two six zero five, one four two, और कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट कितना है? वैसे तो एक लाख बीस हजार है। मैंने कहा यार ज्यादा महंगा होगा, ज्यादा पैसा लगेगा, बोले तो भी चलेगा। कितने रुपए तक चल जाएगा? बोले one forty two six zero five तक चल जाएगा। It means जिस प्रोजेक्ट में मैं पैसा लगा रहा हूं अगर वो महंगा होगा तो भी चलेगा, कितने परसेंटेज तक महंगा होगा तो चलेगा, मुझे परसेंटेज चाहिए। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में कितने परसेंटेज तक बढ़ाया जा सकता है, निकाला जा सकता है। One forty two six zero five minus एक लाख बीस हजार डिवाइडेड बाई एक लाख बीस हजार इंटू, तो eighteen point eight four percent तक बढ़ाया जा सकता, कोई दिक्कत नहीं। इसमें चेंज किया जा सकता है तो भी मैं प्रोजेक्ट एक्सेप्ट कर लूंगा। कहां तक बढ़ाया जा सकता है? Eighteen point eight four percent तक बढ़ाया जा सकता है। या फिर इसका एक शॉर्टकट भी है, किसमें सेंसिटिविटी निकालना है सर? कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में। शॉर्टकट सुनोगे बेटे ध्यान किससे, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में सेंसिटिविटी निकालना है। तो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट कितना है सर? एक लाख बीस हजार। एनपीवी कितना आया था सर? एनपीवी आया था हमारा, पहले जो एनपीवी निकाला वो एनपीवी कितना आया था सर? पहले जो ओरिजिनल एनपीवी वो है बाईस हजार छह सौ पचास, छह सौ पाँच, तो बाईस हजार छह सौ पाँच इंटू हंड्रेड, तो आंसर कितना आएगा? आंसर इतना ही आएगा। मैंने कहा ये शॉर्टकट है सर, अल्टीमेटली तो वही है ना यार, वही है, मैं कह रहा हूँ शॉर्टकट है। अगर आपको जिसमें भी सेंसिटिविटी निकालना है उसको लिख लेना नीचे और ऊपर लिख लेना एनपीवी, शॉर्टकट है, काम आएगा। हालांकि सर ये डेरिवेशन डेरिवेशन कुछ नहीं है, ये एक्स लेकर ही किया है सीधे, ठीक ठीक है सर। दूसरा सेंसिटिविटी अब किस में निकालना है? Cash inflow.
अभी कितना कैश इनफ्लो? 45,000। डर किस बात का है सर, कम ना हो जाए, कितने रुपए कम भी हो तो मैं एक्सेप्ट कर सकता हूँ, मतलब NPV zero. Sir NPV cash inflow कम है तो चलेगा, पर एनपीवी नेगेटिव नहीं आना चाहिए। जी, देखते हैं किस हद तक कम किया जा सकता है। एक्स मान लो उसको, एनपीवी निकालने का फॉर्मूला, इसको एक्स माना, बाकी निकाल लिया तो ये आ गया 37867, माइनस किया तो ये आ गया 15.85%। अल्टरनेटिव एनपीवी ऊपर आएगा, बोले किसमें निकालना है हमको सेंसिटिविटी, बोले एनुअल कैश इनफ्लो में, तो यहाँ लिख लेना present value of cash inflow, answer आ जाएगा 15.85। ठीक है, हाँ बोलो। अब सुनना, अब इंपॉर्टेंट बात है, क्या कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में चेंज किया जा सकता है? यस, कितने परसेंटेज का? 18.84%। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट क्या एनुअल सीएफएटी में चेंज किया जा सकता है? यस, कितने परसेंट का? 15.84। इन दोनों में से क्रिटिकल फैक्टर कौन सा है, सोच समझकर जवाब देना। दोनों में से क्रिटिकल फैक्टर सर, इसमें भी चेंज किया जा सकता है, इसमें भी चेंज किया जा सकता है, इसमें ज्यादा चेंज कर सकते तो भी चलेगा, पर इसमें थोड़ा सा भी ये अगर ऊपर नीचे गया तो एनपीवी नेगेटिव हो जाएगा। मतलब क्रिटिकल फैक्टर है कैश इनफ्लो, जो कम है उसमें ज्यादा चेंज नहीं कर सकते भाई, थोड़ा सा अगर हिला ना तो एनपीवी प्रोजेक्ट रिजेक्ट करना पड़ेगा। तो ये क्रिटिकल फैक्टर है। मतलब सर अप्रोच के हिसाब से अलग-अलग चीज, हाँ आपको दिमाग चलाना पड़ेगा भाई, रट, रट्टा नहीं मार सकते। ठीक है, ऐसी cost of capital, cost of capital अभी कितना है? 10%। कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या होना चाहिए कि एनपीवी जीरो हो जाए? मतलब सर हमको तो आईआरआर निकालना है, यस, तो आईआरआर निकालना हमने, आईआरआर निकालना आता है आप। आईआरआर कितना परसेंट निकालना सर? आईआरआर निकाला 18.54%, नहीं ये आया, उसका सेंसिटिविटी निकाला 18.54 माइनस 10 डिवाइडेड बाय 10, तो ये आ गया 85.4%। तो कौन सा क्रिटिकल फैक्टर है? एनुअल कैश इनफ्लो। ठीक है, सेंसिटिविटी की दो अप्रोचेस है, पहला जिसमें हम चेंज करते हैं 10-10% का, और दूसरा जिसमें एनपीवी को हम जीरो कर देते। सर तो हमें कौन सा अप्रोच करना पड़ेगा? आपको क्वेश्चन में बताएगा कि एनपीवी जीरो रखना है, सेंसिटिविटी एनालिसिस ऐसा करो कि एनपीवी जीरो रखे, तो आपको सेकंड अप्रोच से ही क्वेश्चन करना होगा। ठीक, एग्जाम में टोटल मिलाकर कितने क्वेश्चन आए हैं? एग्जाम में टोटल मिलाकर दो क्वेश्चन आए हैं, तो दोनों डिस्कस कर लें।
पहला question, you are given the following data. कब आया था ये? दिसंबर 2021 भाई साहब, दिसंबर 2021। You are given the following data, initial project मैंने 1,20,000 लिखा था, इन्होंने एक करोड़ बीस लाख लिखा। सी एफ एटी मैंने 45,000 लिखा था, 45। आफ्टर टैक्स, आफ्टर टैक्स ही चाहिए था। लाइफ 4 साल है, मेरा भी चार, कॉस्ट ऑफ कैपिटल 10% है, ठीक है। क्वेश्चन तो वही है, वही वाला एग्जाम्पल जो मैंने करवाया था। Sensitivity should be calculate by setting NPV to 0, मतलब आपको कौन से वाले अप्रोच से क्वेश्चन करना है सर? सेकंड अप्रोच जिसपे एनपीवी 0 रखना। डेप्रिसिएशन को इग्नोर कीजिए, आपको सबसे पहले एनपीवी निकालना है, दूसरा annual cash flow, project cost, cost of capital. और पॉइंट नंबर 4 क्या बोल रहा है? 1 2 5, if you are given the following information, equity beta, market return, risk free return, debt after tax 40%, debt and equity are equal proportion. फिर से एनपीवी निकालना है, टैक्स 30% हो जाए। एनपीवी निकालना, ये वाला पॉइंट अलग है भाई। एक काम करते सुनो, डब्ल्यूएसीसी निकाल सकते हो क्या? सुनना ध्यान से सुना मैं क्या कह रहा हूँ। क्या केई निकाल सकते हो? डिस्काउंटिंग रेट निकालने की कोशिश करो। केई सर, आर एफ कितना है? 6, R M minus R F कितना है? 11 माइनस 6, और बीटा कितना है? 1.2। के निकल सकता है 11 माइनस छः इन पॉइंट टू, बारह परसेंट। के डी पहले निकला हुआ है कितना परसेंट? 8% आफ्टर टैक्स, और टैक्स का रेट कितना? 40%, मतलब वन माइनस पॉइंट फोर, तो 8 डिवाइडेड बाय पॉइंट सिक्स, तो सर 13.33% है। और हमें अब की बार टैक्स रेट कितना लेना है? 30%, पॉइंट थ्री जीरो इंटू पॉइंट सेवन, तो सर ये आ गया 9.33। और प्रपोर्शन कैसे लेना? Equal, weighted average cost of capital पढ़ा है ना भाई, हाँ इक्वल प्रोपोर्शन, तो 12 प्लस 9.33 डिवाइडेड बाय 2, 12 प्लस 9.333 डिवाइडेड बाय 2, मतलब 10.67। वो कह रहा है कि यार अब आपको जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है वो 10.67% ले लीजिए और बताइए उस पे से एनपीवी कितना आएगा। पहले कॉस्ट ऑफ कैपिटल शायद 10% दिया था, उसके हिसाब से एनपीवी निकाला है। बोला है अगर रेट ऑफ 10.6% होता, 10.67% होता तो फिर बताओ एनपीवी क्या आता। सर 10.67 मजा नहीं आएगा तो आप 11 ले लेना और एनपीवी निकाल लेना, ठीक।
ठीक है जी, हाँ सर, सिंपल था। ये दूसरा पॉइंट अलग था, दूसरा पॉइंट सेंसिटिविटी एनालिसिस का हिस्सा नहीं है। ठीक, चले जी आगे। क्वेश्चन नंबर 31, आपको निकालना है सेंसिटिविटी एनालिसिस। कब आया था ये क्वेश्चन? दिसंबर 2018 में। तैयार हो? हाँ सर। और सेंसिटिविटी निकालना आपको प्रोजेक्ट कॉस्ट और किसमें कैश इनफ्लो और which variable is more sensitive, और बताना है कि कौन सा ज़्यादा सेंसिटिव है। और यहाँ अप्रोच कुछ नहीं लिखा कि 10%, तो हम एन जब कुछ अप्रोच नहीं लिखा तो अप्रोच नंबर 2 से ही काम करना। ठीक, प्रोजेक्ट का कॉस्ट है 12,000, सेल्वेज है 0, लाइफ है 4 साल, कॉस्ट ऑफ कैपिटल है 12%, तो सबसे पहले एनपीवी निकालना पड़ेगा। अच्छा, cash flow after tax first year का 5,000, सेकेंड ईयर का 5,000, फिर 10% ज़्यादा, फिर 10% ज़्यादा, मतलब 5,000, 5,000, 5,500, 5,500। फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देना, फैक्टर कितना परसेंट दिया हुआ है 14%, तो मल्टीप्लाई कर दिया तो एनपीवी आ गया 319। ठीक है, सबसे पहले हमसे क्या मांगा है सर? सबसे पहले उसने कहा सेंसिटिविटी निकालना है कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में, तो मैंने शॉर्टकट बताया हूँ आपको, 3199 divided by cost of project कितना है 12,000 इंटू हंड्रेड, तो ये आ गया 27%। दूसरा कैश इनफ्लो में निकालना है तो इसका भी शॉर्टकट मैंने बताया 3199 और present value of cash inflow लेना, present value of cash inflow कितना है 15,189, नहीं 15,199 इंटू हंड्रेड, ये आ गया 21.05%, ये आ गया 21.05, ये है 27। तो बोलो किसको चेंज ज़्यादा किया जा सकता है, इसको, तो क्रिटिकल फैक्टर हो गया ये 21.05%। वो तो बता ही नहीं क्वेश्चन कौन सा क्रिटिकल फैक्टर है। ठीक है, जैसा दिया वैसा सॉल्यूशन मैंने कर लिया, बाकी और कुछ पूछेगा तो आप देख लेना। ठीक है सर, ये एक्स वैक्स लगा के भी कर सकते हो, करना हो तो। क्वेश्चन नंबर 32 अच्छा क्वेश्चन है। दिक्कत ये है, ये एग्जाम में आया था जून 2019 का, इसका मेरे पास पूरा सॉल्यूशन नहीं है।
तो प्लीज़ इसको कर लेना, डाउट होगा तो पूछ लेना। क्वेश्चन प्लीज़ अच्छा है, सॉल्यूशन होता तो मैं डिस्कस कर लेता, पर क्वेश्चन अच्छा है, प्लीज़ अच्छे से करना क्वेश्चन। अगर आप बोलोगे तो इसका सॉल्यूशन मैं आपको दे दूंगा, पर ये क्वेश्चन आपको करना है, क्वेश्चन आने के चांसेस लगते हैं मुझको, और लॉजिकल क्वेश्चन है, मतलब सेंसिटिविटी का अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, ये कोई काम का नहीं है, ये पेज तो मैं कट कर रहा हूँ, ये ऑलरेडी हम कर चुके हैं। अब आ गया इन्फ्लेशन इन कैपिटल बजटिंग। तो देखा जाए तो बे-, दो टॉपिक बचा हुआ है, एक इन्फ्लेशन इन कैपिटल बजटिंग बचा हुआ है और इसके अलावा कैपिटल राशनिंग बचा हुआ है। फिर एक छोटा सा टॉपिक है मॉडिफाइड आईआरआर, जिसका क्वेश्चन नहीं है, तो उस पर हम ज़्यादा मेहनत नहीं करेंगे। हमें दो टॉपिक और करना है, एक करना है इन्फ्लेशन इन कैपिटल बजटिंग और एक क्या करना है हम लोगों को, अ, सेन-, अ, कैपिटल राशनिंग। ठीक है, करते हैं। तो बात करेंगे इन्फ्लेशन इन कैपिटल राशनिंग। ये भी बात आपको ध्यान से सुननी पड़ेगी। सुनो, जब हम प्रोजेक्ट में पैसा लगाते हैं तो हम लिखते हैं कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट एक लाख, और लाइफ कितना ले लिया, मान लो चार साल, और हर साल पैसा आएगा एक दो तीन चार, हर साल सर तीन तीन हज़ार यूनिट्स बिकेगा, तीन हज़ार, तीन हज़ार, मान लो यहाँ चार हज़ार और यहाँ तीन हज़ार पाँच। मेरा ये मानना, ये यूनिट्स की मैं बात कर रहा हूँ, यूनिट, ठीक है। और सर कितने का बिकेगा, तो मेरा मानना है बीस रुपए सेलिंग प्राइस है, बीस रुपए के हिसाब से बात होगी। पर सर इंपॉर्टेंट जो बोलने जा रहा हूँ सुनना ध्यान, बट सर जो भी प्रोडक्ट आप बना रहे हो वो बेचोगे कब, एक साल बाद, एक साल बाद बनाकर बेचेंगे, दो साल बाद बना के। पर जो सर बीस रुपए आपने निकाला है, ये जो बीस रुपए निकाला है, ये जो बीस रुपए वो चार साल बाद के हिसाब से, एक साल बाद के हिसाब से, क्या आज के हिसाब से? आज के हिसाब से मैं जो भी बना रहा हूं यूनिट्स वो तो बन-, अनुमान है कि यार एक साल बाद इतना यूनिट्स बिक जाएगा, इतना बिक जाएगा, इतना बिक जाएगा, पर प्राइस जो ले रहा हूं वो तो आज के हिसाब से ले रहा हूं, गलत है। आप जो बोल रहे हो कि ये बीस रुपए का बिकेगा वो तो यार महंगा हो जाएगा एक साल बाद, दो साल बाद तो और महंगा हो जाएगा। तो आप इन्फ्लेशन को कैसे छोड़ सकते हो? आपको इन्फ्लेशन कंसीडर करना चाहिए। अगर मैं सेल्स की बात करूं तीन हजार इंटू बीस, तीन हजार इंटू बीस, तो यहां साठ हजार रुपए का सेल्स है और यहां भी साठ हजार रुपए का सेल्स है और यहाँ अस्सी हजार रुपए का माल बेच रहे हो और तीन हजार पाँच सौ इंटू बीस और यहाँ आप सत्तर हजार रुपए का माल बेच रहे हो। आपने इसमें क्या कंसीडर नहीं किया सर? हमने इसमें इन्फ्लेशन कंसीडर नहीं किया। पर सच्चाई यह है कि इन्फ्लेशन भी तो होता है। और मैं मान रहा हूं चलो पांच परसेंट से चीजें महंगी हो जाएगी, पांच परसेंट से चीजें महंगी हो जाएगी, पांच परसेंट से पर एनम इन्फ्लेशन का रेट है पांच परसेंट पर एनम। तो जो सोच रहे हो कि बीस रुपए की, वो बीस रुपए की चीज नहीं आएगी, बीस प्लस पांच परसेंट वो एक साल बाद बीस रुपए तो आज के हिसाब से इक्कीस रुपए की मिलेगी और उसके अगले वाले साल प्लस पांच परसेंट बोले वो मिलेगी आपको twenty two point zero five की प्लस पांच परसेंट, फिर वो मिलेगी twenty three point one five two five की प्लस पांच परसेंट, फिर मिलेगी twenty four point three one zero. तो चीजें महंगी होगी तो मुझे पहले साल का सेल्स ये गलत है, इन्फ्लेशन कंसीडर करके बोलो सर तीन हजार इंटू ट्वेंटी वन, तो सर पहले साल का सेल्स है सिक्सटी थ्री थाउजेंड और दूसरे साल का तीन हजार into twenty two point zero five, ये सेल्स आएगा six six one five zero. आपको ये वाला सेल्स लेना, it means ये वाला कैश फ्लो नहीं लेना, हमको ये वाला कैश फ्लो लेना है। ये वाला कैश फ्लो कैसा है? विदाउट इन्फ्लेशन, और ये वाला कैश फ्लो कैसा है? With inflation. इस कैश फ्लो को नाम दिया जाता है real cash flow. Real cash flow का मतलब बोलो इन्फ्लेशन है कि नहीं है? नहीं है। और ये जो कैश फ्लो है इसको नाम दिया जाता है nominal cash flow. Nominal cash flow. तो दो टाइप के कैश फ्लो होते हैं, एक होता है real cash flow, real cash flow मतलब विदाउट इन्फ्लेशन, और है नॉमिनल कैश फ्लो मतलब विथ इन्फ्लेशन। और अगर इन्फ्लेशन दिया है सर तो आप इन्फ्लेशन को कंसीडर करो ना। अच्छा सर, सर मतलब इसी को आप पांच परसेंट से बढ़ा दोगे तो इतना आ जाएगा। हाँ, साठ हजार प्लस पांच परसेंट सिक्सटी थ्री हंड्रेड, और फिर ये साठ हजार प्लस पांच परसेंट प्लस पांच परसेंट, तो साठ हजार प्लस पांच परसेंट प्लस पांच percent six six one five zero. तो सर अब अगर मैं चार हजार का इससे मल्टीप्लाई करूं, four thousand into twenty three point one five two five, तो ये आंसर आ गया nine to six one zero. अब इससे ये कैसे निकाल सकते, तो सुनो, अस्सी हजार plus five percent plus five percent plus five percent, nine two six one, nine two six one. ठीक है, जल्दबाजी मत करना, सावधानी से करना। सर इसमें तीन बार क्यों प्लस क्यों? क्योंकि ये जो है ये आज के हिसाब से, मुझे तो पाँच परसेंट पहले साल का पाँच परसेंट, दूसरे साल का पाँच परसेंट, तीसरे साल का इन्फ्लेशन। ठीक है सर, तो अगर इन्फ्लेशन दिया है तो हमें कौन सा वाला कैश फ्लो लेना चाहिए? नॉमिनल कैश फ्लो। ये कौन सा है? Real cash flow. यहां तक क्या बात समझ में आ चुकी है? हाँ सर। अब सुनो, अब और काम की बात है, सुनोगे और एक बात। ये कंपनी, ये इन्होंने पैसा लगाया है तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना है? दस परसेंट, और इन्होंने प्रोजेक्ट में पैसा लगा। It means share holder का अभी रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कितना? दस परसेंट। डिस्काउंटिंग रेट कितना है? दस परसेंट। पर चीजें महंगी हो रही है, पांच परसेंट से महंगी हो रही है, तो ये भाई साहब कहेंगे कि वाह यार, अगर इन्फ्लेशन है तो आप ही वसूल करोगे क्या? हम भी तो वसूल करेंगे। It means हमें भी फिर ज्यादा पैसा, अगर इन्फ्लेशन का इफेक्ट दे रहे हो भाई साहब तो आप कैश फ्लो पे मत दीजिए, हमारा जो डिस्काउंटिंग रेट है उस पर भी दीजिए। और मैं मान के चल रहा हूं कि ये डिस्काउंटिंग रेट कौन सा डिस्काउंटिंग रेट है? विदाउट इन्फ्लेशन, इसको बोला जाता है रियल डिस्काउंटिंग रेट। और बोले अगर इन्फ्लेशन है पांच परसेंट, तो जब पांच परसेंट आप कंसीडर ही कर रहे हो कैश फ्लो में, तो इसमें भी रियल डिस्काउंटिंग रेट में भी इन्फ्लेशन आपको ऐड करना पड़ेगा। तो सर ऐड कैसे करें? दस परसेंट प्लस पांच परसेंट पंद्रह परसेंट? नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं कर सकते। Factor into factor, one point one zero multiply करना पड़ेगा one point zero five minus one और इंटू हंड्रेड करना पड़ेगा। फैक्टर इंटू फैक्टर। सर क्यों करवा रहे हो? मैं लॉजिक अभी नहीं दे सकता, रिवीजन चल रहा है, बाकी क्लास में करवा चुका हूँ। One point one zero into one point zero five minus one into hundred, तो ये आ गया fifteen point five percent, fifteen point five percent. ये कौन सा रेट आ गया सर? ये आ गया नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट, इन्फ्लेशन को कंसीडर करके। ठीक है सर, ये नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट है। और ये कौन सा रेट है सर? ये वाला जो रेट है ये है रियल डिस्काउंट। और रियल डिस्काउंटिंग रेट से नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट निकालना मतलब इन्फ्लेशन ऐड करना है, ऐड की जगह हम मल्टीप्लाई करते हैं। अगर सर नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट से रियल निकालना है, दस निकालना है, तो अब मल्टीप्लाई की जगह डिवाइड हो जाएगा। इन्फ्लेशन हटाना है तो डिवाइड करना पड़ेगा, मतलब क्या होगा one point one five five divided by कर देना पड़ेगा वन पॉइंट जीरो फाइव।
इंपॉर्टेंट है, सुनना पड़ेगा। दो चीजें हैं, real cash flow, nominal cash flow, वो आसान है। रियल कैश फ्लो मतलब without inflation, nominal cash flow मतलब विथ इन्फ्लेशन। ऐसे रियल डिस्काउंटिंग रेट है, nominal discounting rate. Real discounting rate मतलब without inflation, nominal discounting rate मतलब विथ इन्फ्लेशन। तो रियल से नॉमिनल पे पहुंचना तो इन्फ्लेशन ऐड करना पड़ेगा, ऐड का मतलब मल्टीप्लाई होता है, मतलब फैक्टर इंटू फैक्टर क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई। नॉमिनल से रियल पे पहुंचना है, इन्फ्लेशन हटाना है मतलब डिवाइड करना पड़ेगा इन्फ्लेशन का। That's it. अब मुद्दे की बात यह है कि अभी तक इन्फ्लेशन था नहीं, तो रियल कैश फ्लो को रियल डिस्काउंटिंग रेट से डिस्काउंटिंग कर, और अब क्या करेंगे, नॉमिनल कैश फ्लो को, मतलब इन्फ्लेशन ऊपर जोड़ रहा है ना, नॉमिनल कैश फ्लो को डिस्काउंटिंग करेंगे नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट से, दैट्स इट, और एनपीवी निकालेंगे। बस इतना ही था कॉन्सेप्ट। तो सबसे पहले इन्फ्लेशन इन कैपिटल बजटिंग, सबसे पहला काम होगा real cash flow versus nominal cash flow. Nominal cash flow कैसे निकाला जाता सर? रियल कैश फ्लो में इन्फ्लेशन ऐड कर दिया जाता, ठीक है। और real discounting rate and nominal discounting rate, nominal discounting rate कैसे निकाला जाता है सर? रियल डिस्काउंटिंग रेट में इन्फ्लेशन को मल्टीप्लाई कर देंगे। ऐसे रियल डिस्काउंटिंग रेट निकालना है तो इन्फ्लेशन को डिवाइड कर देंगे। ये मैं फॉर्मूले पे नहीं जा रहा हूँ, फॉर्मूले की जरूरत नहीं, फैक्टर इंटू फैक्टर कर देंगे, या फिर वापस जाना है तो डिवाइडेड बाय फैक्टर कर देंगे। मैं कॉन्सेप्ट समझा चुका हूँ अच्छे से रेगुलर क्लास में, जो जिन्होंने मुझसे क्लास लिया उनको पता है एक्चुअल। तो एक बार एग्जाम्पल से समझे क्या? यस। तो रियल कैश फ्लो दिया हुआ है, रियल दिया हुआ है, साफ साफ लिखा रियल कैश फ्लो। सर कितना कितना दिया हुआ? चालीस हजार, चालीस हजार, चालीस हजार, चालीस हजार। और कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है कितना है भाई? एटी फाइव थाउजेंड है, eighty five. Cost of capital कितना है? दस परसेंट। अगर कुछ ना दिया हो तो हम इसको कॉस्ट ऑफ कैपिटल दस परसेंट तो मानेंगे कि यार इन्फ्लेशन है नहीं है, ठीक है। सुनो, calculate NPV using real cash flow and real discount. भूल जाओ कि इन्फ्लेशन जैसी कोई चीज होती है। इस कैश फ्लो को इस डिस्काउंटिंग रेट से, जो कि ये भी रियल कैश फ्लो है और ये रियल डिस्काउंटिंग रेट है और कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है, तो नॉर्मल एनपीवी जैसे निकालते थे वैसे निकालिए। मान लो कि इन्फ्लेशन नहीं है, निकाल लिया फोर्टी वन एट।
बोले अगर मान लो इन्फ्लेशन है पाँच परसेंट तो बताइए एनपीवी क्या होगा। अब की बार आपको नॉमिनल कैश फ्लो लेना पड़ेगा और नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट लेना पड़ेगा। तो पहले साल है चालीस हजार, उसमें पांच परसेंट बढ़ाओगे फोर्टी टू थाउजेंड। फिर दूसरा है चालीस हजार, इसमें दो बार पांच परसेंट बढ़ाओगे फोर्टी फोर वन हंड्रेड। फिर तीसरे साल का चालीस हजार, उसमें तीन बार पांच परसेंट बढ़ाओगे, और फिर चालीस हजार उसमें चार बार पांच परसेंट बढ़ाओगे, ठीक है, पांच परसेंट पर है ना। कुछ बच्चे ऐसा बोलते हैं सर ऐसा करते ना शॉर्टकट, चालीस हजार प्लस पाँच परसेंट तो ये आ गया, फिर प्लस पाँच परसेंट करेंगे तो ये आ जाएगा, प्लस पाँच परसेंट करेंगे तो ये आ जाएगा, शॉर्टकट है। बेटे शॉर्टकट तभी चलेगा जब कैश फ्लो एक जैसा हो। अगर यहाँ पचास हजार हो गया तो आपकी बैंड बच जाएगी, ठीक है, इसलिए प्यार से ऐसे करो, कोई दिक्कत नहीं। तो ये जो कैश फ्लो है ये कौन सा कैश फ्लो लिया आपने सर? नॉमिनल कैश फ्लो लिया। और इसको डिस्काउंटिंग किससे करेंगे? रियल से नहीं कर सकते, नॉमिनल से करेंगे। तो हमें रियल में से नॉमिनल निकालना पड़ेगा, फैक्टर इंटू फैक्टर। कैसे करोगे? 1.1 point one into one point zero five minus one into hundred, तो ये आ गया 15.5 परसेंट, फैक्टर इंटू फैक्टर। और फिर एनपीवी निकाल लेंगे। ये एनपीवी है 41795, किस्मत से एनपीवी लगभग वही आएगी। ये क्वेश्चन हमारे काम का नहीं है, इसको मैं नहीं करवा रहा हूँ, हमारी ही बुक का क्वेश्चन बनाए। एक ही क्वेश्चन है, अच्छे से करना पड़ेगा, और उसमें भी गलतियां किया है CMA इंस्टीट्यूट, ठीक है। पढ़े जी, बस खत्म होने वाला रिवीजन बहुत हो चुका है। लिखा A limited has undertaken market research, market research किया और चार लाख रुपए खर्चा कर दिया in order to forecast the future cash flow of an investment project and expected life of four year. कब आया था ये? जून 2015 में। जो मार्केट रिसर्च कर चुके हैं वो संक कॉस्ट हो गई, वो हमारे डिसीजन मेकिंग में काम नहीं है। सेल्स दिया है चार साल का, सेल्स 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 सेल्स, और कॉस्ट भी दिया। This forecast cash flow are before, underline करो, बिफोर कंसिडरिंग ऑफ इन्फ्लेशन, और इन्फ्लेशन का रेट है साढ़े seven point four point seven percent, ठीक है, ठीक है। इसमें इन्फ्लेशन मतलब ये कौन सा कैश फ्लो है सर? ये रियल कैश फ्लो।
तो capital cost of project payable at the start of first year और पैसा कितना लगेगा, 40 लाख रुपए लगेगा cost of project. The investment project will have zero scrap value और level of working capital at the start, at the start of each year कितना परसेंट, 10% लिखना है, रखना है किसका, सेल्स का। वर्किंग कैपिटल आपको 10% मेंटेन करना पड़ेगा। हालाँकि ये कॉर्पोरेट वैल्यूएशन करके टॉपिक है CMA Final में, वहाँ काम आता, पर यहाँ दे दिया। कैपिटल अलाउंस मतलब depreciation, depreciation would be available on the capital cost of investment. Depreciation लेना आपको 25% और कौन सी मेथड से, reducing balance base. A limited pays tax on profit और टैक्स का रेट लेना है 30% और paid 1 year in arrear, मतलब इस साल का टैक्स अगले साल, सब इसी में डाल दिया भाई, जान ले लिया इस क्वेश्चन। और साथ में nominal after tax discounting rate दिया है 12%, thank God nominal discounting rate दिया है। तो हमको क्या निकालना है एक्चुअल में, हमको निकालना नॉमिनल कैश फ्लो, उसका फैक्टर भी दिया है, एनपीवी निकालना है और एनपीवी किस हिसाब से निकालना, नॉमिनल बेसिस पे निकालना। सबसे पहला काम क्या होगा, सबसे पहला काम होगा सीएफईटी निकालें, और कौन से बेसिस पे, नॉमिनल, मतलब इन्फ्लेशन का इफेक्ट देना पड़ेगा सेल्स पर, कॉस्ट पे। तो सर सीधा सीएफईटी निकालते उस पर दे देते, ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि डेप्रिसिएशन पे इन्फ्लेशन का इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो बहुत सारी चीजें देखना होता है। सबसे पहले सेल्स को कितने परसेंट से बढ़ाना है हर साल, 4.7%, ठीक है, ठीक है सर। चलो कितने रुपीज इन थाउजेंड में ले रखा है क्या, यस रुपीज इन। तो पहले साल का सेल्स है पच्चीस सौ इक्यावन चालीस, दो साल का देखता हूँ बात समझ में, इधर का है 2500 और इधर का इक्यावन चालीस, 4.7% से बढ़ाते पच्चीस सौ प्लस फोर पॉइंट सेवन छब्बीस सत्तर, सही है, इक्यावन चालीस प्लस four point seven percent plus four point seven percent, ठीक है, ठीक है, ठीक है, मतलब दो बार। और यहाँ कितने बार, यहाँ जो भी सेल्स होगा कितने बार, 4.7% प्लस 4.7 प्लस प्लस 4.7%। तो यह होगा सेल्स। ऐसे ही कॉस्ट की भी बात करते हैं, कॉस्ट में भी इन्फ्लेशन होगा, ये 1000 है तो 1000 प्लस 4.7% दिया जाएगा 1047।
और दूसरा वाला कितना है? दो हज़ार। तो इसको कैसे बढ़ाएंगे? Two thousand plus four point seven percent plus four point seven percent, तो ये आ गया टू वन नाइन टू। इन्फ्लेशन का इफेक्ट मैंने दे दिया है, ठीक है। तो सेल्स में से कॉस्ट माइनस करोगे तो आ गया नेट रेवेन्यू। अब टैक्स पे करना, सर डेप्रिसिएशन भी माइनस करना चाहिए ना? यस, उस पर इस डेप्रिसिएशन भी माइनस कर सकते हो, पर इन्होंने टैक्स सेविंग एंड डेप्रिसिएशन अलग से लिया है तो हम भी अलग से ले लेंगे। बाकी आप सी एफ ए टी जैसा चाहो वैसे निकाल सकते हो, पर इन्होंने टैक्स सेविंग ऑन डेप्रिसिएशन अलग से लिया है तो हम भी अलग से, हालांकि हम यहाँ भी माइनस करके शो कर सकते हैं। आप जैसा कर रहे हो वैसे भी करोगे तो आंसर यही है। तो अब यार इस साल का टैक्स कब पे होगा? अगले साल। तो कितना परसेंट है टैक्स? तीस परसेंट। तो one five seven zero point five into तीस, फोर सेवन वन। इसका यहाँ, इसका यहाँ। आश्चर्य की बात है कि यहाँ का टैक्स यहाँ नहीं लिया, क्यों नहीं लिया वो मुझे नहीं मालूम, लेकिन गलत है। एक ये गलती है जो मुझे पसंद नहीं है, यहाँ का टैक्स यहाँ क्यों नहीं लिया, ठीक ठीक है। अब डेप्रिसिएशन, और डेप्रिसिएशन का रेट क्या दिया है सर? डेप्रिसिएशन का रेट दिया पच्चीस परसेंट डब्ल्यू डी वी और कैपिटल कॉस्ट कितना? चालीस लाख। तो चालीस लाख डिवाइडेड बाय थाउजेंड, मतलब अगर रुपीज इन थाउजेंड में करूँ तो चार हज़ार। डेप्रिसिएशन का पहले का इंटू पच्चीस परसेंट, एक हज़ार डेप्रिसिएशन पहले साल का माइनस पच्चीस परसेंट, फिर सात सौ पचास, फिर माइनस पच्चीस परसेंट, फिर five sixty two point five zero. ये आगे डेप्रिसिएशन पहला साल, दूसरा साल, तीसरा साल। सर चौथे साल का क्यों नहीं कर रहे? वो भी करूँगा करूँगा। इस पर टैक्स सेविंग कितना परसेंट आ जाएगा? सर टैक्स सेविंग है शायद तीस परसेंट है क्या? यस। तो इसका कितना आ जाएगा? थ्री हंड्रेड टैक्स सेविंग्स ये लिया है। सात सौ पचास का तीस परसेंट, दो सौ पच्चीस ये ले लिया है। पाँच सौ बासठ पॉइंट फाइव का तीस percent, one sixty eight point seven five ये ले लिया। अब चौथे साल कैसे किया? सही किया, कोई गलत नहीं है। चार हज़ार माइनस एक हज़ार माइनस सात सौ पचास minus five sixty two point five zero. तो सर बुक वैल्यू बचा है सोलह सौ सत्तासी पॉइंट फाइव जीरो। इसमें से ये सब माइनस कर दिया तो इस पे पूरा की पूरा टैक्स सेविंग से ले लेते, क्योंकि जो बचा है, क्योंकि चार ही तो साल है, फुली फुली डेप्रिशिएट हो जाएगा या फिर कैपिटल लॉस हो जाएगा, दोनों तरीके से कर लो आप, ठीक है। इनटू इसका लिया थर्टी परसेंट, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बस मुझे यहाँ से खुश नहीं हूँ कि यहाँ क्यों नहीं लिया उसने टैक्स, ठीक है। तो आफ्टर टैक्स कैश फ्लो आ गया, इसमें डेप्रिसिएशन भी हो गया। अब इसमें से भाई वर्किंग कैपिटल में भी तो पैसा लगने वाला है। अब ये इंपॉर्टेंट है समझने की कि वर्किंग कैपिटल में कितना पैसा लगने वाला है। सुनोगे।
पहले साल वर्किंग कैपिटल कित, सेल्स कितना है? छब्बीस सौ सत्रह पॉइंट फाइव। तो छब्बीस सौ सत्रह पॉइंट फाइव का वर्किंग कैपिटल कितना रखना है? दस परसेंट। वर्किंग कैपिटल दस परसेंट, पर दस परसेंट रखना है, स्टार्ट में रखना है, ठीक है सर। तो इसका दस परसेंट होता है two six one point seven five, इसका दस परसेंट होता है two six one point seven five. इतना वर्किंग कैपिटल हमको आज लगेगा, खरीदना पड़ेगा। ईयर एंड का सेल्स है तो ईयर एंड में नहीं खरीदना पड़ेगा, फर्स्ट ईयर के बिगिनिंग में। तो बिगिनिंग में कैश आउटफ्लो में वर्किंग कैपिटल करके लिखा रहेगा two sixty one point seven six, ठीक है। हाँ सर। अब जो सेकेंड ईयर में वर्किंग कैपिटल लगेगा दस percent, five six three four point five two का दस परसेंट, तो सर वर्किंग कैपिटल लगेगा five six three point four five two, पर ऑलरेडी है हमारे पास two sixty one point seven six, zero period में खरीद के रखा, माइनस इसमें से माइनस कर देंगे पहले वाला two sixty one point seven, तो अब हमको वर्किंग कैपिटल लगेगा यहां इस साल के लिए यहां लगेगा three zero one point six nine, simple है। ऐसे ही अब इसका निकालेंगे तो ये आ गया सर one five eight one five point seven four into दस परसेंट, पंद्रह सौ इक्यासी कितना चाहिए, ऑलरेडी है हमारे पास एक तो ये two sixty one point seven six minus एक तो ये three zero one point seven two, तो अब और लगेगा हमको वर्किंग कैपिटल, कहाँ गड़बड़ हो गया, one five eight one point five seven four minus already है two sixty one point seven six minus three zero one point seven two, बिल्कुल सही, हमें लगेगा इतना। फिर इसका निकालेंगे दस परसेंट एक सौ आठ ऑलरेडी है तो फिर ये आ जाएगा, और इधर तो पूरा की पूरा रिलीज हो जाएगा। अब अब कर लोगे मुझे ऐसा लगा। तो कैश फ्लो इतना आ गया, बारह परसेंट से डिस्काउंटिंग करेंगे और फिर प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे तो ये आ जाएगा two eight seven three point five eight. इस क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं है, बस दिक्कत यहाँ आई थी मुझे, यहाँ का लेना चाहिए था, ठीक है जी। इसके अलावा ये वाला question homework, nominal cash flow, real cash flow, अब हो होमवर्क हो जाए। कैपिटल राशनिंग।
कैपिटल राशनिंग है क्या बेसिकली? थोड़ी स्पीड से चल रहा हूँ यार, मैं भी थक गया हूँ, आप भी थक जाओगे पढ़ते पढ़ते। अब तो ख़त्म ही हो गया कैपिटल राशनिंग तो हमारा CMA इंटर का है। वैसे भी एक रफली आइडिया दे देता हूँ कैपिटल राशनिंग होता क्या, रफली बता देता हूँ। कैपिटल राशनिंग में होता क्या है सुनोगे। कैपिटल राशनिंग यार हमारे पास है करीब करीब दस लाख रुपए, तो दस लाख रुपए तो हम प्रोजेक्ट खरीदने का सोच रहे हैं। हमारे पास टोटल है चार प्रोजेक्ट, इसमें लग रहा है छः लाख, इसमें लग रहा है पाँच लाख, इसमें लग रहा है चार लाख और इसमें से लग रहा है सात लाख। और इसका एनपीवी आ रहा है पचास हज़ार, इसका एनपीवी आ रहा है फोर्टी फाइव थाउजेंड, इसका एनपीवी आ रहा है थर्टी एट थाउजेंड और इसका एनपीवी आ रहा है फिफ्टी टू थाउजेंड। क्या और पैसा कितना है? सिर्फ दस लाख रुपए, और हमको प्रोजेक्ट करना है। कौन कौन से प्रोजेक्ट किए जा सकते हैं? और एनपीवी रूल्स ये बोलता है कि जिन जिन का भी एनपीवी पॉजिटिव है वो सारे प्रोजेक्ट किए जा सकते हैं। पैसा है तो कर लो ना यार बिजनेस। प्रॉब्लम यही तो है ना कि पैसे सिर्फ दस लाख रुपए और उस दस लाख रुपए को इस तरह से इन्वेस्टमेंट करना है कि हमारा जो ओवरऑल एनपीवी आए वो मैक्सिमम आ जाए। और उस एलोकेशन की टेक्निक को बोला जाता है कैपिटल राशनिंग। ठीक है, टारगेट वही। इसमें दो चीजें देखना पड़ता है सर, ऐसा कर ले क्या, एक प्रोजेक्ट हम ये वाला ले ले छह लाख वाला, ठीक है, और एक प्रोजेक्ट चार लाख वाला, हाँ कर सकते हो सर। ऐसा भी कर सकते हैं कि एक प्रोजेक्ट छह लाख वाला और एक प्रोजेक्ट भैया ग्यारह लाख रुपए कहाँ है आपके पास, तो सर ऐसा नहीं कर सकते कि छह लाख वाला तो पूरा ले लेते हैं और पांच लाख वाला प्रोजेक्ट थोड़ा सा ले लेते हैं, थोड़ा सा मतलब पार्ट में ले लेते हैं। कर सकते कि कर भी सकते नहीं भी कर सकते। देखना पड़ेगा कि क्वेश्चन में प्रोजेक्ट डिविजिबल है, मतलब पार्ट में प्रोजेक्ट एक्सेप्ट कर सकते हैं कि नहीं, या फिर इनडिविजिबल। अगर डिविजिबल है तो कोई दिक्कत नहीं, तो फिर पीआई निकालेंगे, प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स, और पीआई के हिसाब से पीआई निकालना आता है ना यार, पीआई के हिसाब से रैंक देंगे, जिसकी रैंक सबसे ज्यादा होगी, जिसमें पीआई सबसे ज्यादा होगी उसको सबसे पहले करेंगे, फिर पीआई कम होगी उसको सेकंड नंबर पे करेंगे, ऐसा। और अगर डिविजिबल नहीं है, इंडिविजिबल है, मतलब पार्ट में प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट नहीं कर सकते, तो फिर हमको ट्रायल एंड एरर मेथड ही यूज करना हो, और कोई ऑप्शन नहीं। ठीक, तो कैपिटल राशनिंग की थियोरी वगैरह लिखवा रखा, मेरे काम का नहीं, मैं पूरी बार डिस्कस कर चुका हूँ। क्वेश्चन बनाने जा रहा हूँ सीधा। Question number thirty five, capital rationing नहीं है, कैपिटल राशनिंग।
ठीक है, बड़े थक गए हो? यस सर, मैं भी थक गया हूँ, पर ऑप्शन नहीं है आपके। देखते क्या लिखा हूँ। लिखा एबीसी लिमिटेड कैपिटल बजट दो रुपए का नहीं है, दो करोड़ का है, दो सौ लाख। दो सौ लाख रुपए लगाना for the year from the following information relating to six independent proposal. Independent का मतलब समझ रहे हो, ऐसा नहीं है कि एक एक्सेप्ट करोगे तो दूसरा रिजेक्ट करना पड़ेगा, भले ही उसका आप जितने चाहे उतना कर सकते हो, सब प्रोजेक्ट अलग अलग है प्रपोजल। तो आपको सेलेक्ट करना है अगर प्रोजेक्ट डिविजिबल हो, अगर प्रोजेक्ट इनडिविजिबल हो, ठीक है। इन्वेस्टमेंट 200 लाख रुपए लगाना है, अगर डिविजिबल है तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, पीआई। और पीआई निकालने का फॉर्मूला क्या है, पीवीसीआई डिवाइडेड बाय पीवीसी। और पीवीसीआई कैसे निकालते हैं, बोले इन्वेस्टमेंट में एनपीवी जोड़ देंगे। तो इस तरह से हमने निकाला पीआई। पीआई निकालना आपको आता है, उस पर मैं ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करूँ। निकाल लिया? हाँ सर, निकाल चुके हैं। फर्स्ट रैंक किसको दिया गया? सर फर्स्ट रैंक ये आ रहा है, इसमें पीआई सबसे ज़्यादा है, तो सर साठ लाख रुपए खर्च कर देंगे। चलो साठ लाख रुपए मैंने खर्च कर दिया और नो डाउट मेरा एनपीवी कितना आ गया, पचास लाख। सेकेंड रैंक कितना आ गया सर, ये वाला, पहले दूसरे नंबर पे ये वाला, कितना रुपए खर्च हो जाएगा, थर्टी फाइव लैक्स। और एनपीवी कितना आ गया, एनपीवी, एनपीवी आ गया सर छब्बीस लाख। दो करोड़ दो सौ लाख रुपया अभी है सर, है sir. Third rank, third rank ये है सर, तो सर चालीस लाख रुपए और लगा देंगे, चालीस लाख। एनपीवी कितना है, चालीस लाख लगाने पे एनपीवी है पच्चीस लाख सर। अभी भी पैसा बचा है क्या सर, साठ प्लस पैंतीस प्लस चालीस, यस सर एक सौ पैंतीस लाख हो गए। अब कौन सा है, फोर्थ नंबर पे ये है और 85 लाख। अगर मैं जैसे ही यहाँ 85 लाख लिखता हूं तो क्या ये 200 लाख से ज्यादा हो जाएगा? 60 प्लस 35 प्लस 40 प्लस पचासी, तो सर ये 220 लाख हो गया। तो भाई साहब हम 85 लाख नहीं लगा सकते क्योंकि हमारी लिमिट है कितने की, 200 लाख की। तो हम बैलेंस कितना लगा सकते हैं सर, 200 माइनस साठ माइनस पैंतीस माइनस चालीस, तो सर हम पैंसठ लाख ही लगा सकते हैं। It means जो प्रोजेक्ट ये था ना जिसमें हमको कितना लगाना था 85 लाख, उसमें हमने पैंसठ लाख ही लगाया। तो एनपीवी जो है, एनपीवी कितना 50 लाख, पूरा 50 हमारा नहीं होगा, प्रोपोर्शनेट करना पड़ेगा। 50 है कितने पर, 85 पे, तो 65 पर कितना?
पचास लाख एनपीवी है पचासी लाख पे, तो पैंसठ लाख पे कितना? तो सर ये आ गया three eight two three five two nine और इसको जोड़ देना, दैट्स इट। प्रपोर्शन एक्सेप्ट कर सकते हैं, ये उसने आगे किया, ये किया है, निकला, ठीक है। और सर डिविजिबल नहीं है, इंडिविजिबल है, तो फिर इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता। इसमें आपको trial and error method use करना, it means आपको कॉम्बिनेशन बना बना कर देखना पड़ेगा। हालाँकि सबसे पहले नंबर पे मैं ये लूँगा यार, ये वाला ले लेता हूँ, साठ लाख इसमें खर्चा कर देता हूँ, फिर दूसरे नंबर पे ये ले लेता हूँ, पैंतीस लाख ये भी खर्च हो गया, और फिर तीसरे नंबर पे ये ले लेता हूँ, चालीस लाख और हो गया, तो एक कॉम्बिनेशन बन गया वन टू थ्री। याद रखना टारगेट दो सौ लाख से नीचे रहना चाहिए। ये मैंने करवा चुका हूँ, यहाँ करवाने का बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है। और इसमें देखना पड़ेगा मैक्सिमम एनपीवी ये दिख रही है, तो ये प्रोजेक्ट हमारा ठीक है, ट्रायल एंड एरर मेथड। तो ये था कैपिटल राशनिंग। अगर मैं कहूँ क्या कैपिटल बजटिंग खत्म हो गया है? कैपिटल बजटिंग खत्म हो गई पूरी तरह से। कैपिटल राशनिंग या फिर सेंसिटिविटी एनालिसिस उतना इंपॉर्टेंट नहीं, पर पहले जो करवाया वो बहुत ज़्यादा। कुछ क्वेश्चन इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट के डले हुए हैं, वो भी यहीं डिस्कस करवा देता हूँ। हालाँकि अगर आप कहोगे तो इस चैप्टर का जो रिवीजन है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, तो आपके लिए टेंशन खत्म। एक बार क्या है सर ये इंटरनेशनल? कुछ नहीं है भैया। अभी तक आप प्रो-, प्रोजेक्ट कहाँ लगा रहे थे? इंडिया में। आप प्रोजेक्ट इंडिया में नहीं लगा रहे हो, इंडिया के बाहर लगा रहे हो। तो वो सपोज, सपोज मैं, अ, जो प्रोजेक्ट है वो यूएस में लगा रहा हूँ, अगर यूएस में लगा रहा हूँ तो वो जो आएगा, इंडिया में कौन सी करेंसी चलती है? रुपया। और वो जो पैसा आएगा वो तो डॉलर में आएगा, तो डॉलर में आएगा उसको कन्वर्ट करवा के डिस्काउंटिंग करेंगे, तब देखेंगे ना कि एनपीवी कितना है, और कुछ नहीं। It means वही बोल रहा है कि डीएस इनकॉर्पोरेशन, ये आया था दिसंबर 2013 में। DS incorporation is considering new plant in Netherland. Netherland में प्लांट लगाना है। प्लांट कितने का लग रहा है? 26 मिलियन गिल्डर्स, वहाँ की करेंसी होगी गिल्डर्स, 26 मिलियन। और कैश फ्लो आएगा 3 मिलियंस गिल्डर्स, कब आएगा? 3 साल, 1 से 3 साल तक आएगा 3 millions for next 3 years, मतलब 4 5 6 से आएगा 4 मिलियंस, और 5 मिलियन आएगा 7 टू 9 ईयर में आएगा 5 मिलियंस, और 10 से 19 साल में आएगा 6 मिलियंस। ये मिलियंस में, ये गिल्डर्स आएगा हमारे पास, ठीक है। और no residual. Present exchange rate है एक डॉलर बराबर 1.90 गिल्डर्स, मतलब आपके यहाँ जो है ना वो डॉलर में चलता है।
प्रोजेक्ट कहाँ लगा रहे हो? नीदरलैंड। नीदरलैंड में करेंसी कौन सी चलती है? गिल्डर्स। तो ठीक है ना सर, हमें ये बताना है कि डॉलर में हम पैसा लगा रहे हैं, इसको होम करेंसी अप्रोच बोलते हैं, होम करेंसी अप्रोच। प्लीज जिनको समझ में नहीं आ रहा, फॉरेक्स भी नहीं देखा होगा, वो डिस्क्रिप्शन में जाना, आपको इसका लेक्चर मिल जाएगा इंटरनेशनल फाइनेंशियल Management. तो सर हमें किस में करना है? हमें डॉलर में निकालना है एनपीवी, ठीक है। तो अब ये बताओ वहां क्या लग रहा है? 26 मिलियन गिल्डर्स, और रेट क्या दिया है? एक डॉलर बराबर, तब क्या दे रखा है? गिल्डर्स पर डॉलर। तो गिल्डर्स है, डॉलर में कन्वर्ट करना, हमको ये देखना कि यार कितना डॉलर्स लग रहा है, तो 26 को डिवाइड कर देंगे 1.9 से, तो कितना डॉलर्स लग रहा है हमको? 13.6842। ऐसे ही अगर मान लो एक्सचेंज रेट 1.90 ही होता तो जितना भी गिल्डर्स आता उसको डिवाइड किससे करते? 1.9 से, तो ये डॉलर आ जाता, और डॉलर को 16 परसेंट, सोलह परसेंट रेट दिया हुआ, 16 परसेंट कहाँ रेट दिया हुआ? कहीं ना कहीं डॉलर का डिस्काउंटिंग रेट दिया होगा 16 परसेंट से, ये दिया हुआ है, और 16 परसेंट से डिस्काउंटिंग करता तो आंसर आ जाता एनपीवी, और एनपीवी किस में आता? डॉलर में। अगर पॉजिटिव आता तो एक्सेप्ट कर लेते, नेगेटिव आता तो रिजेक्ट कर देते। पर वो कहता रेट अगर 1.9 नहीं होता, रेट कुछ अलग अलग देता, तो जो रेट अलग अलग देता उससे डिस्काउंटिंग कर लेते। ये डिस्काउंटिंग किया अलग अलग रेट से, तो ये आ गया डॉलर, उसको फैक्टर से मल्टीप्लाई किया तो एनपीवी आ गया, और एनपीवी आ गया पॉजिटिव, तो एक्सेप्ट। इंटरनेशनल फाइनेंशियल Management कुछ नहीं है भाई, बाहर कैपिटल बजटिंग है, बस आपने बाहर पैसा लगाया है तो उसको होम करेंसी में कन्वर्ट करके एनपीवी निकालना। ये था होम करेंसी। होम करेंसी में होता क्या? होम करेंसी अप्रोच में फ्यूचर में जो डॉलर आने वाला उसको हमारे यहाँ की करेंसी में कन्वर्ट कर देना। और एक क्वेश्चन था इंटरनेशनल फाइनेंशियल Management से, वो भी देख लेते और क्लास ओवर करते हैं, बहुत हो गए। क्वेश्चन नंबर 37 लिखा पी क्यू आर लिमिटेड, कहाँ पैसा लगाना? यूएस। कितना पैसा लगाना सर? डॉलर 140 लाख, क्योंकि ये इंडियन कंपनी है, लिमिटेड शब्द लगा है। लाइफ कितनी है? 5 साल। अभी एक्सचेंज रेट है dollar one is equal to साठ रुपया तीस पैसे। रिस्क फ्री रेट यूएस में है 7%, इंडिया में है 8% और कैश फ्लो दे रखा है 18 लाख, 24 लाख, 30 लाख, 50 लाख, 60 लाख। आपको एनपीवी निकालना है कौन सी अप्रोच से? फॉरेन करेंसी अप्रोच। हे भगवान, दो अप्रोच होती है, एक होती है होम करेंसी, एक होती है फॉरेन करेंसी।
फॉरेन करेंसी अप्रोच में जो ये करेंसी, मैं इंडिया का रहने वाला हूँ तो ये किसमें लग रहा है? देखो होम करेंसी अप्रोच में क्या होता है, होम करेंसी अप्रोच में ये जो डॉलर है उसको मुझे कन्वर्ट करना पड़ता है किसमें, होम करेंसी में, रुपीस में। और कौन से रेट से कन्वर्ट करना होगा, यहाँ का जो भी रेट होगा वो हम आईआरपी के माध्यम, इंटरेस्ट इंटरेस्ट रेट पैरिटी के माध्यम से कन्वर्ट कर लेते हैं। तो क्या बोल रहे हैं समझ में नहीं आ रहा। दूसरा ये फॉरेन करेंसी अप्रोच, इसमें आपको इस ये जो फॉरेन करेंसी है उसको रुपया में कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है। जो दिया है डॉलर में आप डॉलर में ही डिस्काउंटिंग कर लेना, लेकिन आपको जो डिस्काउंटिंग रेट है, कितना है डिस्काउंटिंग रेट, पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट उसको फॉरेन करेंसी का बनाना पड़ेगा। बाप रे, मतलब डिस्काउंटिंग रेट पंद्रह परसेंट हमारे यहाँ का दिया पंद्रह परसेंट, हमारे यहाँ का इंटरेस्ट रेट हटाना पड़ेगा। हमारे यहाँ का इंटरेस्ट रेट कितना है, रिस्क फ्री रेट इंडिया का वन पॉइंट जीरो एट, और हमको यूएस का जोड़ना पड़ेगा वन पॉइंट जीरो, हमें डिस्काउंटिंग रेट यूएस का बनाना पड़ेगा। ठीक है, वन पॉइंट वन फाइव है हमारे यहाँ का डिस्काउंटिंग रेट, उसमें से हमारे यहाँ का जो इंटरेस्ट रेट है उसको हटाया और वहाँ का जोड़ दिया, तो one point one five divided by one point zero eight into one point zero seven, तो ये आ गया thirteen point nine three percent. तो डिस्काउंटिंग करना पड़ेगा हमको thirteen point nine three percent. बस हमारे यहाँ का इंटरेस्ट रेट हटाया और वहाँ का ऐड कर दिया, बस ये आ गया थर्टीन पॉइंट नाइन थ्री, और इसको डिस्काउंटिंग करोगे थर्टीन पॉइंट नाइन थ्री। इसका भी सॉल्यूशन पूरा नहीं दिया हुआ है। इस टॉपिक का जो लेक्चर है मैं चाहूँ तो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक। और इसके बाद मैं मॉडिफाइड आईआरआर नहीं समझा रहा हूँ, ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चन ही नहीं है। तो जितना कैपिटल बजटिंग किया सफिशिएंट है, ठीक है। वैसे भी यार तीस चालीस घंटे की क्लास होती है, मैंने पाँच छः घंटे में करने की कोशिश किया है, जितना किया सफिशिएंट है यार, इससे ज़्यादा मैं मेहनत नहीं कर सकता। Thank you so much, bye bye. आपका कैपिटल बजटिंग ख़त्म हुआ, ठीक। इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट का जो लेक्चर है, रिवीजन लेक्चर, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ। एटलीस्ट समझ लेना कि होम करेंसी अप्रोच क्या होता है, फॉरेन करेंसी अप्रोच क्या होता है। Thank you, bye bye.